Hello everyone, welcome to Seek Study Smartly. मैं हूं baljindersingh, एक बार फिर से आप लोगों का मेरे youtube channel के ऊपर स्वागत करता हूं। डियर फ्रेंड्स, जल्दी से जल्दी आ जाएं। सोनिया चौधरी हेलो, कैसे हो? Good morning. तो डियर फ्रेंड्स, आपको पता ही है कि कल हमारा नेटवर्क है ठीक हो चुका है और अब से जो क्लासेस हैं आप लोगों की डेली और रेगुलर क्लासेज है वो रहने वाली हैं। तो आज की जो क्लास है आपकी WTO के ऊपर है। सोनू नैन कैसे हो जी? गुड मॉर्निंग। ठीक है जी। तो डियर फ्रेंड्स, नेटवर्क की जो प्रॉब्लम है बिल्कुल ठीक हो चुकी है और आज से जो आपकी क्लासेज हैं कंटिन्यू रहने वाली हैं और टाइम टेबल आपका डेली 11 बजे ये क्लास आपकी रहने वाली है। तो बस अपना खाना पीना खा के फ्री होके नहा धो के बैठ जाना, डेली आपको ये क्लास मिलने वाली है और यहाँ से आपकी प्रिपरेशन बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से आपको करवाई जाएगी और बिल्कुल फ्री क्लासेज रहने वाली हैं ये वाली जो भी आपकी होती हैं इस टाइम। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। डियर फ्रेंड्स, इस क्लास से पहले 14 क्लासेस मैंने कवर अप कर रखी हैं। जिन बच्चों को नहीं पता वो उन क्लासेस को कवर अप कर लेना, ठीक है। नेटवर्क की प्रॉब्लम की वजह से हम लोगों की जो क्लासेस थी बीच में रह गई थी थोड़ी, ठीक है। इसकी हमारी जो कौन सी है जो इंटरनेशनल बिजनेस हमारा चल रहा था, तो ये क्लासेस हमारी थोड़ी बीच में रह गई थी, इनको कवर अप करने वाले हैं और डेली, ठीक है। ज़्यादा टेंशन मत लो, ध्यान मत दिया करो। बहुत सारी वीडियो आजकल बनती हैं कि इस तरीके से आपके कट ऑफ बढ़ जाएगी, ये हो जाएगा, कुछ नहीं होगा भाई, ठीक है। मेहनत करोगे तो आपका बेड़ा पार है, नहीं तो आपका बेड़ा पार नहीं होने वाला। आज की क्लास के अंदर देखो, पहली क्लास के अंदर मैंने WTO के फंक्शंस के बारे में, मीनिंग के बारे में बताया था, सारा डिटेल में समझाया था आपको, लेकिन बहुत सारी चीज़ें दिखा देता हूँ आपको। पिछली क्लासेस के अंदर हम लोगों ने क्या किया था, तो इस तरीके से हम लोगों ने WTO किया था। WTO के बारे में सारी की सारी बातचीत की थी, किस तरीके से ये काम करता है, क्या क्या इसके वर्क होते हैं, ठीक है, इसका ऑर्गेनाइजेशन कैसे है, कैसे बना था, किसके रिप्लेस में बना था, ठीक है ना, कौन से राउंड के अंदर बना था, सारी चीज़ें मैंने आपको करवाई हैं। इसके फंक्शनैलिटीज़ की क्या होती है वो भी आपको समझाई थी। साथ ही साथ मैंने यहाँ पर आपको एक चीज़ और भी बताई थी कि जो दो बार की कॉन्फ्रेंस थी आपकी 20 जो कॉन्फ्रेंस होने वाली थी, 12 कॉन्फ्रेंस होने वाली थी, ड्यू टू कोविड 19 के कारण वो आपकी क्या रह गई थी, MC 12, ठीक है ना, MC 12 जो आपकी होने वाली थी, MC का मतलब मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस जो होने वाली थी वो 30 नवंबर 2021 को होने वाली थी, लेकिन क्या हो गया था, ड्यू टू the Covid ये आपकी कैंसिल हो चुकी थी। ये चीजें आपने याद रखनी है।
साथ ही साथ यहाँ पर फीचर भी मैंने करवाए थे, ठीक है ना। ये तो बिल्कुल बेसिक बातें हैं, फीचर मैंने आपको 20-25 फीचर करवाए हैं, ठीक है ना। साथ ही साथ ऑब्जेक्टिव है, 17 ऑब्जेक्टिव आपको करवा रखे हैं, फंक्शन भी आपको करवा रखे हैं। अभी आज की क्लास के अंदर क्या नया होने वाला है, आज की क्लास के अंदर पूरे का पूरा जो सिस्टम है खत्म कर देंगे डब्ल्यूटीओ का। एक आध जो चीज रह जाएगी वो आपको मतलब करवा दूंगा मैं अगर रह गई तो, बाकी आज की क्लास के अंदर सब कुछ खत्म हो जाएगा डब्ल्यूटीओ का। ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर कैसा होता है डब्ल्यूटीओ का, साथ ही साथ डिफरेंट। देखो दो चीजें आप लोगों ने पढ़ी थी, पहले आपका GATS आता है। अब GATS की जगह पर डब्ल्यूटीओ क्यों आया, तो इनका डिफरेंस पता करेंगे तभी आपको समझ आने वाला है। डब्ल्यूटीओ के जो एग्रीमेंट्स आपके सिलेबस के अंदर दिए गए हैं वो है आपका AOA, जिसको क्या बोला जाता है, एग्रीमेंट ऑन एग्रीकल्चर। GATS, देखो ये GATS और इस GATS के अंदर फर्क है, मैं आपको आगे समझाऊंगा। TRIPS की बात करते हैं, TRIMS की बात करते हैं, और कुछ हमारे अदर एग्रीमेंट्स भी हैं, ठीक है, जो रह जाएंगे, अगर रह गए तो ठीक है, नहीं तो नेक्स्ट क्लास एक क्लास आपकी और होगी, ठीक है, उसके बाद आपका पूरा कवर हो जाएगा। अब देखो रह क्या क्या गया आपका, टैरिफ्स और नॉन टैरिफ्स आपका रह गया था, साथ ही साथ आपकी इंडियन फॉरेन ट्रेड पॉलिसी है, ठीक है, ये मैंने खुद छोड़ी थी क्योंकि थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन हो जाता है, जैसे कल बजट आया तो कुछ ना कुछ चेंजिंग हमारी पॉलिसीज के अंदर भी होती रहती है, तो इन पॉलिसीज को तभी मैंने छुड़वाया था। साथ ही साथ कुछ ना कुछ चेंजिंग आपके नए नए जो रीजनल ट्रेड होती हैं आपके इनके अंदर भी रहती हैं, ठीक है। इनमें से आपका ईयू बच गया है, ठीक है, एशियन है, सार्क है, नाफ्टा है, ठीक है, ब्रिक्स वगैरह, एक दो चीजें हैं जो आपकी बच चुकी हैं, वो कोई बड़ी बात नहीं, ये भी आपको कवर करवा दूंगा मैं, ठीक है। एक ही क्लास के अंदर ये आपका कवर हो जाएगा, इतना लंबा चौड़ा काम है नहीं है। बस पहले जैसे रेगुलर क्लास के अंदर आते थे, अभी भी रेगुलर क्लास के अंदर आना स्टार्ट कर दें। अगर किसी बच्चे को टाइमिंग की प्रॉब्लम है तो वो टाइमिंग का भी मुझे बता सकता है, ठीक है ना। वैसे तो हमारा टाइम है 11 AM, बिल्कुल राइट टाइम है, सही है, सारे बच्चे फ्री हो जाते हैं। कुछ बच्चे होते हैं जो कॉलेज वगैरह में जाते हैं जिनकी वजह से, या मतलब लाइब्रेरी में पढ़ने जाते हैं, या कोई और कॉलेज क्लासेज होती हैं जो क्लासेज नहीं ले पाते, तो वो अपना देख लेना। और यहाँ पर आपको पूरे का पूरा paper 1 और paper 2 पढ़ा रहा हूँ मैं, जिसके अंदर आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला। तो स्टार्ट करते हैं डब्ल्यूटीओ के बारे में। डब्ल्यूटीओ आपको पता होगा, इसका पिछले वाली जो वीडियो जिन बच्चों ने देखी है उनको पता होगा, लेकिन फिर भी आपको रिकवर करवा देता हूं कि WTO only international organisational dealing करता है किसके, जो आपके ग्लोबल रूल्स होते हैं। देखो दो या दो से ज्यादा जब कंट्रीज मिलके आपस के अंदर क्या करती हैं, किसी भी तरीके से नई नई मतलब ऑर्गेनाइजेशन होते हैं जो एक देश के दूसरे देश के साथ क्या करेंगे, डीलिंग करेंगे, किसी भी चीज से हो सकती है वो डीलिंग, या ट्रेड करेंगे, व्यापार करेंगे। उनकी फंक्शनैलिटी को अच्छे से चलाने के लिए, स्मूथली बनाने के लिए, प्रेडिक्टेबली बनाने के लिए, फ्रीली एज ए पॉसिबल जहां तक हो सके आप एक स्वतंत्र प्रवाह को चलाना चाहते हो और इनके बीच में जो भी कमियां आती हैं उनको क्या करते हो आप, सेटलमेंट करते हो उनको। वो सारी चीजें आपकी किसके अंदर आती हैं, डब्ल्यूटी के अंदर आती हैं। इसके अंदर आपको पता है कि आपका एक राउंड हुआ था उन्नीस सौ छियासी से तिरानवे तक का जो राउंड हुआ था आपका उरुग्वे राउंड जिसको बोला जाता है, आपको पता होगा इसके बारे में, ठीक है ना। इसके अंदर क्या होता है, इंटरनेशनल ट्रेड नेगोशिएशन, मतलब व्यापार के अंदर जो वार्तालाप किए जाते हैं, बार्गेनिंग वगैरह की जाती है, किस तरीके से वो नेगोशिएट करेंगे, किस तरीके से अपने रूल रेगुलेशन बनाए हैं उस नेगोशिएट करने के लिए, उसके लिए आपका एग्रीमेंट कब, जो आपका उरुग्वे राउंड था ना, इसके अंदर जो फाइनल एक्ट था, ठीक है ना, फॉर्मलाइज करके एक फाइनल एक्ट बनाया गया था राउंड का, वो एक्ट आपका कब बनाया गया था, वो आपका बनाया गया था, साइन किया गया था ट्रेड मिनिस्ट्री के द्वारा मराकेश मराको इन अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर इसको किया गया था। और इसी उरुग्वे राउंड को उसके बाद जाकर क्या हुआ था आपका 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को जो GATS था, GATS की जगह पर आप लोगों ने क्या बना दिया था, डब्ल्यूटीओ बना दिया था, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बना दिया गया था। अब देखो GATS क्या होता है, देखो GATS के बारे में भी थोड़ी बातचीत करनी चाहिए, ठीक है ना, इसके बारे में हमें थोड़ा पता होना चाहिए GATS के बारे में। देखो कई जगह पर आपको GATS के बारे में अगर दिया होगा तो उन्नीस सौ सैंतालीस या अड़तालीस दिया हो सकता है, तो इस बात से आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, एक ही चीज पूछी जाएगी आपसे, ठीक है ना, एक ही चीज पूछी जाएगी आपसे GATS के अंदर, ठीक है ना। जो यहां पर 1948 भी दिया हुआ है कई जगह पर, वैसे उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर एस्टेब्लिश किया गया था GATS, जो कब था, पहले था, किससे, डब्ल्यूटीओ से पहले जो चीज थी वो आपकी GATS थी। अब GATS के अंदर क्या था, देखो general agreement on tariff and trade की बात करते हैं, बिल्कुल अच्छे से इसको याद कर लो, फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं, इस चीज को घुमा के लिख देते हैं कई बार, वो तो गलत हो जाता है आपका कई बार इस तरीके से, या ये दोनों चीजों की जगह पर कुछ और डाल देते हैं आपको गुमराह करने के लिए, तो इन चीजों को आपने अच्छे से समझना है। General agreement on tariffs and trade को बोला जाता है GATS, ठीक है, वाज मेड इन ईयर उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर बनाया गया था। इसका एम क्या था, इसका एम था कि जो भी आप लोगों ने काम करना है, इंटरनेशनल ट्रेड करना है, लिबरलाइजिंग पॉलिसी के द्वारा करना है। लिबरलाइजिंग पॉलिसी क्या होती है बच्चे आपकी, लिबरलाइजेशन का मतलब होता है उदारीकरण। क्या होता है, उदारीकरण। उदारीकरण का मतलब होता है जितने भी फालतू के टैरिफ्स लगा रखे हैं, फालतू के एक्साइज ड्यूटी लगा रखी है, कुछ भी लगा रखी है, मान लो एक देश से दूसरे देश में जब आप लोग क्या करते हो, ट्रेडिंग करते हो, तो बीच में कुछ आपको टैक्स पे करना पड़ता है, कुछ ड्यूटीज, उनको लिबरलाइज करना इनका ही काम था। किसका था, GATS का काम था, ताकि दो या दो से ज्यादा देशों के अंदर आपका जो व्यापार है उसको अच्छे से बढ़ाया जा सके। एंड रिमूविंग टैरिफ्स, जो टैरिफ्स आपके फालतू लगाए गए हैं उनको रिमूव कर देना है, ठीक है ना। और यहां पर जो GATS वाला सिस्टम है, GATS वाले सिस्टम का एक सक्सेसर पॉइंट आपका निकल कर क्या क्या आता है आपका WTO ओ निकल करके आता है, which is the global organisation इसको बोला जाता है, जो अनकरेज करता है किस चीज को, फैसिलिटेट्स करता है इंटर कंट्री ट्रेड को, दो या दो से ज्यादा कंट्रीज के बीच में। हाँ रिस्ट्रिक्ट, हाँ बिल्कुल, जो रिस्ट्रिक्शंस लगाई होती है ना उनको रिमूव किया जाता है ताकि आप स्वतंत्र रूप से दूसरे देशों के साथ क्या कर सको, व्यापार कर सको। साथ ही साथ यहां पर जो आपके क्या होते हैं, रिसोल्विंग किए जाते हैं ट्रेड के जो डिस्प्यूट्स होते हैं। डिस्प्यूट्स कौन से होते हैं, जैसे विवाद पैदा हो जाते हैं दो देशों के बीच में आपके के अंदर। देखो जहां पर वो बोलते हैं ना कि जि, जिस घर के अंदर बर्तन होंगे वो तो हमेशा कभी ना कभी तो गिरेंगे और आवाज करेंगे, ठीक है ना। तो इसी तरीके से आपस के अंदर जितना भिड़ेंगे आवाज तो करेंगी, ठीक है ना। तो उसी तरीके से दो या दो से ज्यादा देश जब क्या करते हैं, यहाँ पर क्या करते हैं, आपस के अंदर कोई व्यापार वगैरह करते हैं, तो उस टाइम पर आपको क्या होता है सर जी, यहाँ पर कुछ ना कुछ डिस्प्यूट्स आपके सामने निकल करके आते हैं, कुछ विवाद पैदा हो जाते हैं। उन विवादों का निपटारा भी कहां पर किया जाता है, GATS के अंदर किया जाता था। लेकिन थोड़ी सी प्रॉब्लम थी उन चीजों के बीच में, तो उन चीजों के लिए जो आ, मतलब आप लोगों ने दोबारा आगे जाकर क्या बना दिया था, डब्ल्यूटीओ बना दिया था, ठीक है ना, डब्ल्यूटीओ बना दिया था। साथ ही साथ यहां पर बात करते हैं इसके अंदर ना, GATS के अंदर क्या होता है आपका, कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज होती हैं, ठीक है ना। जब आप क्या करते हो, दो कंट्री आपस के अंदर बातचीत करती हैं, कुछ आ, मतलब एक दूसरे से कोई भी मतलब एग्रीमेंट बनाती हैं, तो उसके अंदर कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज आता है आपका। क्या आता है आपका, कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज आपका आता है। उसके बाद यहां पर क्या होता है, कमिटमेंट्स होती थी आपकी, वो क्या होती थी, प्रोविजनल होती थी। साथ ही साथ आपका मल्टीलेटरल जो काम किया जाता था वो आपका ना बिल्कुल क्या होता था, स्लो होता था, ठीक है ना, स्लोली वर्क किया जाता था, ऐसा मान सकते हो यहाँ पर, ठीक है ना। धीरे धीरे जो आपके रूल रेगुलेशन थे वो धीरे धीरे काम करते थे। और GATS के अंदर कितने नेशंस थे आपके, 23 नेशन थे। और डब्ल्यूटीओ के अंदर बच्चे कितने नेशन है आपके, बताएगा कोई बच्चा, डब्ल्यूटीओ के अंदर कितने नेशन मेंबर्स हैं? यहां पर जो आपका मल्टी ट्रेसरी थी, ठीक है ना, मल्टीलेटरल ट्रेसरी थी, उसके अंदर कितने आपके लोग थे, 23 आपके नेशंस आते थे, वो यहां पर वर्क करते थे। लेकिन डब्ल्यूटीओ के अंदर अगर मैं बात करूं तो 164 आपके मेंबर आते हैं। अब देखो GATS के अंदर जो चीजें मैंने बताई है, मल्टीलेटरल एग्रीमेंट करता है बिटवीन the several nation, जो भी आपके और नेशंस हैं उनके साथ कुछ आपके रूल रेगुलेशन भी इसके अंदर आते हैं, उसको भी बना के रखता है। It primary objective is to reduce tariff to a मतलब यहां पर क्या होता है, सबसिक्वेंटल जो अमाउंट के अंदर कुछ ना कुछ चीजें लगाई जाती हैं ना, उनको एबोलिशिंग किया जाता है। जो बैरियर होते हैं ना उनको कम से कम किया जाता है, समाप्त किया जाता है। एबोलिशिंग मतलब आप ज्यादा से ज्यादा जो आपके टैरिफ्स लगे होते हैं उनको कम करने की कोशिश करते हो। उसके बाद आपको पता ही है उन्नीस सौ पचानवे के अंदर आपका जो GATS था वो रिप्लेस कर दिया गया था डब्ल्यूटीओ के ऊपर। यहां पर WTO Has more power and यहां पर आर्गुमेंट करने के लिए या आप ऐसा मान सकते हो कि फंक्शनैलिटी करने के अंदर सबसे बेहतर आपका डब्ल्यूटीओ जो भी पहले थे, ठीक है ना। पहले आपका आईटी था, इंटरनेशनल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है ना, आईटीओ था पहले, उसके बाद और बने, फिर कई सारी कॉन्फ्रेंस हुई, फिर गैट निकला, गैट के बाद आपका बहुत सारी कॉन्फ्रेंस बाद में हुई, कुछ राउंड हुए, उसके बाद जाकर आपका डब्ल्यूटीओ निकला, जिसकी फंक्शनैलिटी और बहुत सारे जो आपके इकोनॉमिकल लेवल के जो फ्लक्चुएशन आते थे उनको बिल्कुल बना करके रखता था आपका डब्ल्यूटीओ, ठीक है ना। आजकल तो इसकी भी कोई वैल्यू नहीं रही, वो बात अलग है, ठीक है ना। जिस तरीके से आपको पता ही है कि हर देश की जो पॉलिसीज वगैरह उनमें बनाने के लिए डब्ल्यूटीओ की हेल्प ली जाती है, पर वो बोलते हैं ना कि अगर गवर्नमेंट अच्छी हो तो दूसरों के साथ अच्छे लिंक बन जाते हैं, अगर गवर्नमेंट अच्छी ना हो तो किसी भी संस्था के साथ आपके लिंक बिगड़ भी सकते हैं और आपको वहां से मतलब कम कम हेल्प मिलने लग जाती है पहले से, ठीक है ना। यहाँ पर क्या होता है आपके कि बिग डिफरेंट बिटवीन द, यहाँ पर डिफरेंस देखते हैं। देखो मीनिंग की बात करते हैं, गैट की अगर मैं बात करूं डिफरेंस है ये, ठीक है ना, एक एक करके मैंने डिफरेंस लगाए हुए हैं। मीनिंग की बात करते हैं, GATT can be describe as a set rule multilateral trade agreement that come into force to encourage international trade and remove the, जो यहां पर पूरी की पूरी ये बात है कि गैट के अंदर आप क्या करते हो, कुछ रूल रेगुलेशन को डिस्क्राइब करते हो, मल्टीलेटरल ट्रेड्स के कुछ आपके एग्रीमेंट होते हैं और इनके अंदर जो भी बंदा आता है उसके ऊपर ना फोर्स हो जाते हैं, मतलब उसके ऊपर चेप हो जाती हैं ये चीजें, ठीक है, मतलब उस बंदे को ये चीजें फॉलो करनी पड़ती हैं और एनकरेज करता है किस चीज को, इंटरनेशनल ट्रेड को, एंड रिमूव करता है क्रॉस जो आपकी कंट्री होती है उसके ट्रेड बैरियर्स को। डब्ल्यूटीओ क्या है, गैट और डब्ल्यूटीओ के अंदर भी फर्क है, किस तरीके से है। WTO is an international organisation, ये ऑर्गेनाइजेशन नहीं था, ये नोट इंस्टीट्यूशनल एग्जिस्टेंस इसकी नहीं थी। गैट की इंस्टीट्यूशनल एग्जिस्टेंस क्या थी, नहीं थी, लेकिन जो हमारा डब्ल्यूटीओ है ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसकी इंस्टीट्यूशनल एग्जिस्टेंस है, ठीक है ना। इसकी क्या है, आपकी क्या है, इंस्टीट्यूशनल एग्जिस्टेंस इसकी होती है। और साथ ही साथ ये क्या होता है, ओवरसीज करता है and liberalisation the trade between the two and more countries, आप देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद देखो इंस्टीट्यूशन की अगर मैं बात करूं, इसकी एग्जिस्टेंस नहीं है, मैंने पहले ही आपको बता दिया, इसकी एग्जिस्टेंस होती है, ठीक है ना। इसके अंदर पूरे का पूरा जो सेक्रेटरियल सिस्टम आपका चलता है, ठीक है ना। उसके बाद साथ के साथ आपकी एमसी होती है, मैनेजरियल कॉन्फ्रेंस आपकी होती है। इसमें ऐसा कुछ नहीं था गैट के अंदर। गैट के अंदर तो बस कुछ रूल रेगुलेशन फिक्स कर दिए वो किसी के लिए फ्लेक्सिबल हो सकते हैं रूल रेगुलेशन, किसी के लिए सबसे ज्यादा फिक्स हो सकते हैं, किसी को ज्यादा लॉस हो सकता है। लेकिन डब्ल्यूटीओ के अंदर हमारा परमानेंट जो इंस्टीट्यूशन है उसकी एग्जिस्टेंस रहती है, साथ ही साथ इसके रूल रेगुलेशन है अकॉर्डिंग टू नीड देखा जाता है। जैसे ही आपको पता है कि कॉन्फ्रेंस इनकी की जाती है ना, तो उनके अकॉर्डिंग आपका क्या होता रहता है, ये फंक्शनैलिटी इनकी चेंज की जा सकती है। पार्टिसिपेंट नेशंस की अगर मैं बात करूं, यहां पर क्या होता है आपका कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज की बात करते हैं, यहां पर आपके डब्ल्यूटीओ के क्या होते हैं मेंबर। कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज आपकी 23 थी इसके अंदर, इसके अंदर कितनी थी सर जी, इसके अंदर मेंबर करंटली 164 हैं। उसके बाद बात करते हैं एप्लीकेशन की बात करते हैं। GATS के अंदर क्या होता है, the rule of GATT are only for trade in the goods. Goods की अगर मैं बात करूं यहां पर कि ओनली ट्रेड किया जाता है किसके अंदर, गुड्स के अंदर ट्रेड करता है। GATS किसके अंदर ट्रेड करता है, जैसे बैलेंस ऑफ पेमेंट के अंदर मैंने आपको दो तरीके के अकाउंट पढ़ाए थे, ठीक है ना, दो तरीके के कैपिटल अकाउंट होता है, करंट अकाउंट होता है। करंट अकाउंट के अंदर भी आपको बताया था मैंने कि क्या क्या चीजें आती हैं, ठीक है ना, उसके अंदर। उसी तरीके से इसके अंदर है कि GATS के अंदर क्या होता है सर जी, आपका ओनली गुड्स के लिए ट्रेड करते हैं, उनका मतलब रूल रेगुलेशन उनके ही होते हैं। लेकिन डब्ल्यूटीओ के अंदर अगर मैं बात करूं तो इंक्लूड करते हैं सर्विसेज को, ठीक है, सर्विसेज के अंदर बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, ठीक है ना, इसके अंदर आपका फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी आ जाती है और साथ ही साथ आपकी गुड्स वाली चीजें भी आ जाती हैं, और साथ ही साथ आपकी क्या होती है इंटेलेक्चुअल जो प्रॉपर्टी राइट होते हैं आपके, उनके लिए भी कुछ प्रावधान बनाए गए हैं डब्ल्यूटीओ के अंदर, और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज के बारे में आगे पढ़ेंगे हम, ठीक है। कमिटमेंट्स की अगर मैं बात करूं, ये होती हैं प्रोविजनल, ये होती हैं फुल एंड परमानेंट, ठीक है ना, परमानेंटली होती हैं सारी की सारी चीजें, तो इसके अंदर प्रोविजनल होती हैं। देखो एक तरीके से जिसको प्रोविजनल और परमानेंट के बारे में नहीं पता ना, तो जिस तरीके से आप क्या करते हो, कई बार आपका रिजल्ट नहीं आता, ठीक है ना, रिजल्ट नहीं आता या आपकी डीएमसी नहीं आती या आपकी डिग्री नहीं आती, ठीक है ना। जब तक डिग्री नहीं आती तो आप यूनिवर्सिटी जाते हो तो उनसे बोलते हो, आपको लिख करके दे देते हैं एक तरीके से डिग्री के तरीके का, मतलब थोड़ा निकाल करके दे देते हैं एक आपकी मार्कशीट सी, तो वो आपका प्रोविजनल के अकॉर्डिंग चलता रहता है, ठीक है। और जब वही चीज आपकी आपके पास एक डिग्री के तरीके से आपके पास आ जाती है तो आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, वही वैलिड आपकी सारी की सारी जगह पर आती है। वही चीज यहां पर आप समझ सकते हो कि GATS के अंदर ना प्रोविजनल थे, कभी भी आप इसको इनकार भी कर सकते हो, कोई यूनिवर्सिटी बोलती है ना भाई प्रोविजनल से बात नहीं चलने वाली, आप पूरा अच्छे वाला लेके आओ, अपनी डिग्री लेके आओ, इतने साल हो गए आपको, डिग्री दिखाओगे तो ठीक है, नहीं तो आपका एडमिशन कैंसिल हो सकता है। उसी तरीके से प्रोविजनल के अंदर भी कुछ कुछ एग्रीमेंट आपके टूट सकते हैं और यहां पर आपके फुली एंड परमानेंटली वाला सिस्टम आपका रहता है। एग्रीमेंट की अगर मैं बात करूं यहां पर GATS के अंदर, it is agreement are originally multilateral but प्लूरली यहां पर एग्रीमेंट है वो आपके बाद में ऐड किए जाते हैं, ठीक है ना। मतलब यहां पर जो मल्टीलेटरल है वो आपके ओरिजिनल रहते हैं, प्लूरली अगर एक के साथ करना है आप लोगों को तो वो आपके बाद में होते हैं। लेकिन यहां पर आपके सीधे ही कौन से होते हैं, मल्टीलेटरल वाले एग्रीमेंट होते हैं प्योरली, ठीक है ना। प्योरली आपके मतलब यहां पर पहले एक एक एग्रीमेंट करके देखा जाता है, ठीक है ना, एक एक एग्रीमेंट करके देखा जाता है, फायदा होता है तो आगे करते हैं, नहीं तो नहीं करते। लेकिन डब्ल्यूटीओ के अंदर क्या होता है सर जी, सीधा आप बोल देते हो कि भाई ऐसे एग्रीमेंट है, ऐसे स्टैंडर्ड फिक्स कर रखे हैं, अगर आपने करना है एग्रीमेंट तो करो, नहीं तो कोई भी फोर्स नहीं है आपको, आप जा सकते हो। साथ ही साथ डोमेस्टिक जो लेजिस्लेशन की अगर मैं बात करूं, यहां पर GATS के अंदर अलाउ किया जाता था कि आपकी डोमेस्टिक, आपका जो घरेलू आ, मतलब आपकी सरकार है, आपकी पॉलिटिशियन है, उनके कुछ फ्लक्चुएशन के कारण आप क्या कर सकते हो, ट्रेड को बंद कर सकते हो, ठीक है ना। ट्रेड को क्या कर सकते हो, बंद कर सकते हो, चालू कर सकते हो GATS के अंदर। लेकिन डब्ल्यूटीओ के अंदर ना डोमेस्टिक जो आपका क्या होता है, लेजिस्लेशन होता है ना, वो उसका कोई जगह नहीं होती। मतलब जो रूल रेगुलेशन बना दिए बना दिए, आप किसी पर्सन को रोक नहीं सकते हो। अगर वो डब्ल्यूटीओ के अंदर आकर के आपकी कंट्री डब्ल्यूटीओ की मेंबर है और आपकी गवर्नमेंट आपके ऊपर दबाव डाल रही है, आपको सीधा आ, मतलब आ, ऐसा लगा लो कि ट्रेड नहीं करने दे रही, टैक्स वगैरह ले रही है आपसे फालतू, तो आप कंप्लेंट कर सकते हो सीधा। तो उस चीज के लिए देखा जाए तो यहां पर जो आपके घरेलू रूल रेगुलेशन होते हैं ना, वो नहीं चलते डब्ल्यूटीओ के अंदर, लेकिन GATS के अंदर वो आपके चलते हैं। यहां पर डिस्प्यूट सेटलमेंट सिस्टम की अगर मैं बात करूं, स्लो एंड इनइफेक्टिव था। GATS के अंदर क्या था, क्योंकि इसके खुद के अपने रूल रेगुलेशन थे, खुद का सिस्टम प्रोविजनल तरीके से चलता है, तो क्या ही सही करेगा जल्दी किसी को। तो इस तरीके से अगर मैं बोलूं तो यहां पर स्लो एंड इनइफेक्टिव था। लेकिन डब्ल्यूटीओ की अगर मैं बात करूं, यहां पर आपका क्या था, फास्ट एंड इफेक्टिव था। यहां इनइफेक्टिव और स्लो था, यहां पर क्या था, फास्ट एंड इफेक्टिव तरीके से आप काम करते हो। कमिटमेंट्स की अगर मैं बात करूं, यहां पर आपकी क्या होती है सर जी, प्रोविजनल होती है, लेकिन यहां पर आपकी क्या होती है, वही बात जो मैंने पीछे बताई है कमिटमेंट वाली। और यहां पर आपको कौन सा करवाया, दो बार आ गया मे बी कमिटमेंट्स, चलो कोई बात नहीं, फुली एंड परमानेंटली होती है। कुछ और भी डिफरेंसेस हो सकते हैं। देखो जैसे GATS के अंदर क्या होता है, ये उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर आया था, इसका एम क्या था, ठीक है ना, इसका एम यही था कि लिबरलाइजिंग करता है पॉलिसी को एंड रिमूव करता है टैरिफ वगैरह को, ये मैंने पढ़ा दिया था पहले ही। और यहां पर क्या होता है, डब्ल्यूटीओ के अंदर ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन है और ये फैसिलिटेट करता है इंटर कंट्री एंड मतलब रिसोल्व करने के लिए कोई भी आपकी जो डिस्प्यूट्स हैं उनको रिसोल्व करता है। साथ ही साथ ये मल्टीलेटरल होता है, साथ ही साथ इसके अंदर रिड्यूस किए जाते हैं टैरिफ वगैरह। बट उन्नीस सौ पचानवे के अंदर डब्ल्यूटीओ बना है जो GATS की जगह पर रिप्लेस किया गया था।
इसके पास पावर एंड कुछ अपने आर्गुमेंट की क्या थी, फंक्शनैलिटी की डीलिंग करने के लिए कुछ अथॉरिटीज वगैरह होती हैं इनके पास, जो क्या करती हैं इंटरनेशनल लेवल के ऊपर इकोनॉमिकल अफेयर्स को ध्यान में रख करके फंक्शनैलिटी के अकॉर्डिंग डील करती है। इस GATS के अंदर 23 नेशन थे, वो प्रमोट करते थे, किस चीज़ को प्रमोट करते थे, इंटरनेशनल ट्रेड को प्रमोट करते थे और क्रॉस कंट्रीज के जो बैरियर्स थे उनको रिमूव करते थे। साथ ही साथ कंट्रेरी अगर मैं बात करूं, WTO is the global body की बात करते हैं, ये क्या करती है आपकी GATT and deal with the GATT के रूल्स के साथ तो थोड़ा मोटा डील करती है, लेकिन इसके जो एग्रीमेंट होते हैं ना वो कॉम्प्लेक्स नहीं होते, वो सिंपल एग्रीमेंट होते हैं GATS के अंदर। लेकिन जो WTO है उसके आपके परमानेंटली होते हैं, ठीक है ना। जो WTO है उसके परमानेंटली इंस्टीट्यूशन है, एग्जिस्टेंस है, और उसके एग्रीमेंट आपके परमानेंटली होते हैं, और साथ ही साथ GATS वाले आपके सिंपल एग्रीमेंट होते हैं, और ना ही इसकी जो इंस्टीट्यूशनल एग्जिस्टेंस है वो भी आपकी नहीं होती, ये स्मॉल तरीके की सेक्रेटरीज वगैरह होती हैं। साथ ही साथ यहां पर बात करते हैं किसकी, WTO का एरिया आपका स्कोप है वाइडर है, क्योंकि जो GATS है इसके अंदर ओनली गुड्स की बात की जाती है, WTO के अंदर आपकी गुड्स के अलावा भी बहुत सारी जो चीजें हैं उनकी बात की जाती है, सर्विसेज के जो एस्पेक्ट है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज के, और साथ ही साथ बहुत सारी और भी चीजें आपकी इसके अंदर आती हैं, इन्वेस्टमेंट वगैरह आपका WTO के अंदर आ जाता है। लेकिन जो GATS है, GATS के अंदर सिर्फ और सिर्फ गुड्स के अकॉर्डिंग आपके रूल रेगुलेशन एप्लीकेबल किए जाते हैं। GATT agreement is the primarily multilateral जो एग्रीमेंट है उसका प्राइमरली एग्रीमेंट आपका होता है, ये प्लूरली नहीं होता, मतलब आने वाले टाइम के अंदर नहीं होता, लेकिन इसके अंदर क्या होता है, प्योरली बनाया जाता है मल्टीलेटरल, मतलब जो डिसाइड किए हुए हैं स्टैंडर्ड उनके अकॉर्डिंग बनाया जाता है। GATS और इनके बीच का जो है ये वैसे मैंने करवा दिया, ये चार्ट आप पढ़ लेना, ठीक है ना। वही बात है, स्लो इनफेक्टिव है, ठीक है ना, वही सारी चीजें हैं जो मैंने पीछे आपको पढ़ाई हैं एक एक करके। ये चार्ट है, बस इसमें सीधा करके दे रखा है, मतलब एक ही पेज के ऊपर दे रखा है। तो यहां तक बच्चे, किसी भी बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम है तो पूछ लो, ठीक है, फिर स्टार्ट करते हैं, ठीक है। यहां तक कोई प्रॉब्लम है किसी को, किसी भी बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम है तो बता दें, नहीं तो आगे स्टार्ट करते हैं, ठीक है। जल्दी ही हमारी नई यूनिटें स्टार्ट करेंगे, ठीक है, जल्दी ही आपका लीगल एस्पेक्ट स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है ना, लीगल एस्पेक्ट, और एक साइड पर हम स्टार्ट करेंगे मार्केटिंग मैनेजमेंट एमएम, ठीक है। चलो अच्छी बात है, क्लियर है। तो वही चीज यहां पर बताई है, ठीक है ना। डिफरेंट के अंदर, GATS के अंदर क्या होता है, ओनली गुड्स के लिए रूल रेगुलेशन होते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी सर्विस इंक्लूड किया जाता है गुड्स के साथ साथ। साथ की बात करते हैं, पार्टिसिपेंट की बात करते हैं, कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज होती हैं और इसके अंदर मेंबर होते हैं, ठीक है ना। और इसके अंदर अगर मैं बात करूं TRIPS एंड TRIMS की, जो नए आपके रूल रेगुलेशन एग्रीमेंट डब्ल्यूटीओ के अंडर बने हैं वो इसके अंदर नहीं थे, लेकिन इसके अंदर स्पेशली एम्फसाइज किया जाता है इन चीज़ों के ऊपर। साथ ही साथ स्ट्रक्चर की बात करूँ तो परमानेंटली स्ट्रक्चर नहीं था, जैसा दिल करता था वैसा काम करते थे। यहाँ पर क्या होता है आपका परमानेंटली स्ट्रक्चर होता है। अब GATS और इनके बीच का थोड़ा सा और है, देखो यहाँ पर 1948 दिया हुआ है, उन्नीस सौ सैंतालीस या 48 कुछ भी आपका हो सकता है, तो आप देख लेना। बहुत सारी वेबसाइट के ऊपर तो सैंतालीस ही दिया है, एक दो के ऊपर 48 दिया हुआ था, तो मेरे हिसाब से जो सैंतालीस आपका राइट आंसर है, ठीक है ना, सैंतालीस आपका ज़्यादा राइट आंसर मेरे को लगा इसमें। तो फुल फॉर्म है इनकी ये ये है, ठीक है ना, general agreement of the trade and tariffs की बात करते हैं। डब्ल्यूटीओ की अगर मैं बात करूं तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, एस्टेब्लिश कब हुआ था, उन्नीस सौ सैंतालीस रखना है आप लोगों ने याद इसको, ठीक है ना, उन्नीस सौ सैंतालीस रख लो ताकि आपको एक याद रह जाए। 48 अगर क्वेश्चन के अंदर दिया होगा तो आप देख लेना। और ये 1945 में था। नेचर की अगर मैं बात करूं तो एग्रीमेंट करता है डिफरेंट कंट्रीज के अंदर, ये क्या करता है आपका मॉनिटरिंग करता है इंटरनेशनल ट्रेड को। स्कोप की अगर मैं बात करूं तो इसका स्कोप कम होता है, कवर ओनली ट्रेड गुड्स की बात करता है, इसके अंदर सर्विसेज की भी बात हो जाती है। पार्टिसिपेंटिंग जो कंट्रीज आपकी होती हैं इनको कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी बोला जाता है, इनको मेंबर नेशन बोला जाता है। इसके अंदर अलाउ नहीं होता, इसके अंदर आपका अलाउ होता है, ठीक है ना, परमा सॉरी इसके अंदर आपका अलाउ होता है। जो आपके डेमोस्टेटिक डोमेस्टिक लेजिस्लेशन होते हैं ना, जो आपके रूल रेगुलेशन होते हैं आपके राज्य के, वो GATS के अंदर अपनी मनमर्जियां कर सकते हो, डब्ल्यूटीओ के अंदर अपनी मनमर्जियां नहीं कर सकते हो, परमानेंटली परमिट होता है डोमेस्टिक लेजिस्लेशन के ऊपर। उसके बाद ये हिंदी के अंदर वही चीज बताई गई है GATS और डब्ल्यूटीओ के अंदर। ये देखो इसके अंदर भी 48 दिया है, तभी मैंने देखा दो तीन साइडों के ऊपर 48 है, किसी के ऊपर सैंतालीस है, तो आपको दोनों याद कर लेने हैं, उन्नीस सौ सैंतालीस और 48, ठीक है, वही सारी चीजें इसके अंदर दी हुई हैं। आगे बात करते हैं कि डब्ल्यूटीओ है, इसके अंदर आपका जो ट्रेसरीज हैं वो कितने मेंबर हैं, स्टेट हैं एक सौ चौंसठ मेंबर हैं, और क्या है अट्ठानवे percent of the world trade कौन संभालता है आपका, इसके अंदर हो जाती हैं एक सौ चौंसठ जो स्टेट आपके नेशंस हैं इनके अकॉर्डिंग देखा जाए तो वर्ल्ड के अंदर अट्ठानवे परसेंट इनका दावा है, बाकी कम भी हो सकता है ज़्यादा भी हो सकता है। साथ ही साथ यहाँ क्या होता है, पैकेज ऑफ द एग्रीमेंट, आपको कुछ पैकेज मिलता है एग्रीमेंट जब आप नेशन के अंदर हिस्सा लेते हो या डब्ल्यूटीओ के अंदर कुछ हिस्सा लेते हो तो आपको ना पैकेज मिलता है एग्रीमेंट के अंदर। उसके अंदर आपको सेट ऑफ रूल रेगुलेशन बताए जाते हैं कि आपने किस तरीके से सेट ऑफ रूल रेगुलेशन करना है, किस तरीके से दूसरों का जो ट्रेड है उसको प्रोडक्शन के साथ करना है, साथ ही साथ जो आपकी प्रोडक्शन रहेगी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स हैं जो आपके उनकी भी। देखो ऐसा होता है ना कि एक सौ चौंसठ देश हैं, अब एक सौ देशों के अंदर कितने स्टेट बनते हैं, कोई बंदा आपकी नकल करके किसी भी देश के अंदर बना के चीज़ें बेचने लग जाए, आपकी इंटेलेक्चुअल जो प्रॉपर्टी है बिना किसी रॉयल्टी पे किए, तो भाई आपका तो नुकसान ही होगा ना उस चीज़ के अंदर। तो उस चीज़ के लिए इन्होंने बोला है कि उस चीज़ के लिए डब्ल्यूटीओ है ना सख्ती के साथ आपको क्या करता है, हेल्प करता है उस चीज़ के अंदर, और आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज राइट होते हैं उनकी प्रोटेक्शन यहाँ पर करता है। प्लेटफॉर्म मल्टीलेटरल जो नेगोशिएशन है उसके लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म है आपका कौन सा, डब्ल्यूटीओ, ठीक है ना, जो पूरे देशों के अंदर आपका क्या कर सकता है कि आपके रूल रेगुलेशन बनाता है, ट्रेड को बढ़ाता है, साथ ही साथ रिड्यूस करता है आपके जो ट्रेड बैरियर्स होते हैं। डिस्प्यूट सेटलमेंट सिस्टम आपका बहुत अच्छा इफेक्टिव है, बहुत ही ज़्यादा फास्टली काम करता है। इसके अंदर most effective among all international organisation है ना, उनसे सबसे ज़्यादा इसका मतलब जस्टिस ले लो, जस्टिस ले लो, वो बात है कि सबसे अच्छा इनका सिस्टम, इन्होंने बोला कि हमारा सबसे अच्छे वाला सिस्टम है, आपको किसी भी तरीके की कोई भी प्रॉब्लम होती है तो हम उसको सेटलमेंट साथ ही साथ करेंगे। सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन की बात करते हैं कि जब आपको पता लग जाता है कि इंडिया कितने नंबर पे है। देखो डब्ल्यूटीओ के अंदर एक मेंबर है, ठीक है, एक मेंबर है, तो वहां से पता लग जाएगा किस बंदे ने कितनी ज्यादा ट्रेड की है, कितने पैसों की ट्रेड की है, उनका बैलेंस ऑफ पेमेंट बताएगा, उन्होंने ट्रेड किया डब्ल्यूटीओ के अंदर, उनका रिकॉर्ड रहेगा, सारी चीजें। तो वहां से आप इंफॉर्मेशन ले सकते हो, और इंफॉर्मेशन आपकी ना ट्रांसपेरेंसी वाली होती है, सारे दुनिया को पता लगेगा कि इंडिया कितने नंबर पे है, ठीक है ना। साथ ही साथ ये जो इंफॉर्मेशन होती है वो आपके बैंक्स के लिए, आपका जो सेंट्रल बैंक होता है उनके लिए, जैसे हमारा कौन सा है आरबीआई, साथ ही साथ इकोनॉमिकल पॉलिसीज के लिए, ट्रेड पॉलिसीज के लिए या और बहुत सारी चीज़ों के लिए आपके काम आती हैं जो इन्फॉर्मेशन आपको डब्ल्यूटीओ से मिलती हैं। जो इन्फॉर्मेशन आप कहाँ से लेते हो, डब्ल्यूटीओ से लेते हो, उनका आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा होता है। और वहाँ से किस तरीके से फ़ायदा होता है कि आप उनको अपनी नई नई पॉलिसियाँ बनाने के लिए नए नए तरीकों से उनको यूज़ कर सकते हो। आगे बात करते हैं यहाँ पर कि डब्ल्यूटीओ जो स्ट्रक्चर है आपका किस तरीके का स्ट्रक्चर है। देखो अभी स्ट्रक्चर की बात करते हैं, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है किस तरीके से। डब्ल्यूटीओ जो होता है आपका, इसका परमानेंटली स्ट्रक्चर होता है। इसके अंदर ना मतलब बहुत सारे सेटअप किए होते हैं। इनका जो हेडक्वार्टर है वो आपका कहां पर है, headquarter WTO in the Geneva, ठीक है ना, जिनेवा के अंदर है, स्विट्जरलैंड के अंदर। ये बात आप लोगों ने याद रखनी है, ठीक है, इसको नोट डाउन कर लो अभी कि अभी कि हेडक्वार्टर कहां पर है आपका डब्ल्यूटीओ का, जिनेवा के अंदर, कहां पर है, स्विट्जरलैंड के अंदर। The organisational structure of WTO is the head by ministerial conference, ठीक है ना, जो after two year, every two year आपकी होती ही होती है, मतलब साल में एक दो बार होती है, दो साल के बाद मिल सकते हैं या पहले भी मिल सकते हैं, वो इनका है, मतलब दो सालों के बाद तो होगी, पक्की होगी, ठीक है ना। कैंसिल हो जाती है, जैसे अभी कोरोना चला है उस वजह से कैंसिल हो जाती है, लेकिन एक बार शेड्यूल करते हैं वो मीटिंग। अगर फिर भी जरूरी मिलना है तो आपका वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, बहुत सारी चीजें आपकी हो सकती हैं।
द जनरल जो आपकी क्या होती है यहाँ पर काउंसिल होती है ना, जो जनरल काउंसिल होती है यहाँ पर परमानेंटली वो क्या करती है, ओरिजिन करती है, फ्रेमवर्क के लिए हेल्प करती है, आपकी पॉलिसी फ्रेमवर्क किस तरीके से बनेगा, ठीक है ना। उसके अंदर आपकी जनरल काउंसिलिंग की कितने टाइप की बॉडी होती है, टू टाइप की, आगे समझा देता हूं, यहां आपको अच्छे से समझ आएगा। यहां देखो सब कुछ मैंने एक ही चार्ट के अंदर डाल दिया, ठीक है ना, एक ही अच्छे से चार्ट के अंदर मैंने डाल दिया आपको। ये बात आपने याद रखना है, दो सालों के बाद आपकी मीटिंग होती है। अब मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस है वो आपकी जनरल काउंसिलिंग के द्वारा संभाली जाती है। अब जनरल काउंसिलिंग की ना दो तरीके की आपकी क्या होती हैं, बॉडीज होती हैं, दो तरीके की बॉडीज होती हैं। और दो तरीके की जो बॉडीज हैं वो क्या क्या करती हैं, सबसे पहले एक नंबर पे बात करते हैं तो यहां पर है ट्रेड पॉलिसी रिव्यू बॉडी, ठीक है ना, ट्रेड पॉलिसी रिव्यू बॉडी जिसको क्या बोला जाता है, टीपीआरबी, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म भी याद रखनी है आप लोगों को, कुछ भी पूछ लिया जा सकता है एग्जाम के अंदर। तो सबसे ज्यादा सिलेबस आपका किसका है, इंटरनेशनल बिजनेस का है या टैक्स का है या लॉ का है, ठीक है ना। इस तरीके से तीन सिलेबस आपके ज्यादा हैं जो आपसे मतलब बिल्कुल डीपली पूछे जाते हैं, ठीक है ना। यहां पर अगर मैं बात करूं तो ट्रेड पॉलिसी रिव्यू का मतलब यह होता है कि जो आपने नई नई पॉलिसीज बनाई है ना, तो ट्रेड पॉलिसी बना बनाने से पहले आप उसको ना परमानेंटली नहीं रखते हो, कुछ उनके ऊपर रिव्यू लेते हो। देखो एक मेंबर हैं आपके, तो एक मेंबरों से आप क्या करते हो, रिव्यू लेते हो कि भाई ट्रेड पॉलिसी है, इससे आपको फायदा होगा, इससे इतना फायदा होगा। सबके एग्रीमेंट के बाद जो जनरल काउंसिल होते हैं ना, वो एमसी के पास आपका क्या कर देते हैं, भेज देते हैं उस चीज को, और वो आपकी पॉलिसी है वो पास कर दी जाती है। साथ ही साथ कुछ आपके ना जनरल काउंसिलिंग के अंडर ही एक बॉडी आती है डीएसबी, इसका मतलब क्या है, डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी। इसके अंदर आपके जितने डिस्प्यूट्स होते हैं, विवाद पैदा होते हैं दूसरे देशों के साथ, अदर कंट्रीज के साथ, उनको यहां पर ठीक किया जाता है, उनके लिए मतलब अच्छे से जो कार्रवाई है यहां पर की जाती है। जनरल काउंसिल के अंदर बहुत सारी और भी चीजें आती हैं, जैसे सबसे पहले बात करते हैं कमेटी एंड वर्क ग्रुपिंग की बात करते हैं। कौन कौन सी कमेटी एंड वर्क ग्रुप्स आते हैं आपके, वर्किंग ग्रुप्स आते हैं। ट्रेड एंड इन्वायरमेंट, ट्रेड के साथ साथ आपको इन्वायरमेंट ग्रुप का भी ध्यान रखना पड़ेगा। मतलब आपने ट्रेड करनी है, ऐसा नहीं है कि पोल्यूशन करना है, ठीक है ना, ट्रेड करो पर साफ सुथरी वाली, वो चीजें इन्होंने ट्रेड के साथ इन्वायरमेंट को जोड़ा है। ट्रेड ऐसी करनी है जिससे आपका इन्वायरमेंट दूषित ना हो। दूसरी बात, ट्रेड एंड डेवलपमेंट, ट्रेड के साथ ना ऐसा लिंक बनाओ कि आपकी कंट्री का भी डेवलपमेंट हो और दूसरों की कंट्री का भी डेवलपमेंट हो। ऐसा ना हो कि आप अपने जो मिनरल्स हैं, अच्छे अच्छे जो मतलब चीजें आपके देश में, वो सारी खपत कर दो सिर्फ ट्रेड में, और बाद में ठन ठन गोपाल वाली बात है कि जो चीजें थी वो भी आपने दूसरे देशों को बेच दी, ठीक है ना। अभी मोदी जी तो ऐसा ही कर रहे हैं, बाकी तो पता नहीं, ठीक है ना। तो बहुत सारी जो अच्छी अच्छी चीजें हैं उनको दूसरे देशों को बेच दिया, गोल्ड था हमारे पास वो भी बिक गया। तो वो सारी चीजें अगर मैं देखूं यहां पर तो ट्रेड के साथ ना डेवलपमेंट जरूरी है आपका, ठीक है ना। जीडीपी आपकी बढ़नी चाहिए, ना कि डाउन माइनस में चली जाए, वो चीजें। साथ ही साथ कंप्लायंस पॉलिसीज आपकी होनी चाहिए यहां पर, साथ ही साथ एक्सटर्नल जो डेप्ट्स हैं आपके, दूसरे देशों से पैसा वगैरह लोगे दोगे किस तरीके से, उनके ऊपर भी आपका किस तरीके से जो सिस्टम है वो चलने वाला है, वो सारी चीजें यहां पर आपकी देखी जाती हैं, वो सारी चीजें आपकी यहां पर देखी जाती हैं। Transfer of technology, transfer of technology का मतलब क्या होता है, ये किसके अंदर आती है, ये भी आपकी डेवलपमेंट के अंदर ही आती है, ठीक है ना। वो भी आपकी क्या आती है, डेवलपमेंट के अंदर ही आती है। यहां पर पूरे का पूरा सिस्टम ये मान के चलो कि कमेटीज जो आपकी बनाई जाती हैं एंड वर्क ग्रुप आपके बनाए जाते हैं वो इस हिसाब से बनाए जाएं कि ना तो आपकी कंट्री को किसी भी तरीके का लॉस हो, इन्वायरमेंट अच्छा रहे, डेवलपमेंट किया जाए, पॉलिसीज आपकी अच्छी होनी चाहिए, साथ के साथ जो दूसरों से आपने पैसे का लेन देन करना है वो भी अच्छा हो, टेक्नोलॉजी का ट्रांसफर आपका अच्छा रहना चाहिए ताकि आपका देश है वो भी तरक्की करे। साथ ही साथ council for the trade in goods, goods की अगर मैं बात करूं तो गुड्स के अंदर ना बहुत सारी चीजें आपकी आ जाती हैं, जैसे एग्रीकल्चर गुड्स है सबसे पहले आएगी, ठीक है ना। और सबसे पहले कौन सा आपका एग्रीमेंट बना था, AOA एग्रीमेंट ही आपका बना था, ठीक है, agreement on agreement on agriculture. साथ ही साथ टेक्सटाइल आपकी क्लोथिंग की बात करते हैं, टैरिफ्स मेजरमेंट की बात करते हैं, ठीक है ना। साथ ही साथ यहां पर ये आपने सिर्फ याद करने है कि ये चीज इसके अंडर आती है, बस इनको याद करना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है इनका। इंपोर्ट लाइसेंसिंग की बात करते हैं कि आपने अगर माल को बाहर दूसरी कंट्री में बेचना है किस तरीके से बेचना है। नॉन टैरिफ मेजरमेंट है उनकी यहां पर बात की जाती है। साथ ही साथ काउंसिल फॉर द TRIPS की बात करते हैं, ठीक है ना। यहां पर टी आर आई पी की बात करता हूं ना, TRIPS की बात करते हैं यहां पर। TRIPS का मतलब क्या होता है बच्चे, पता है किसी को? TRIPS का मतलब फुल फॉर्म पता है किसी को? TRIPS की फुल फॉर्म क्या होती है? तो TRIPS का मतलब ये होता है कि जब आप दूसरे देशों के साथ क्या करते हो, यहां पर पूरी की पूरा ये होता है agreement on the trade related intellectual property rights, ठीक है ना, intellectual properties right, trade related related किसके, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज राइट के अंडर इसको क्या किया जाता है, देखा जाता है। अब इसके अंदर क्या क्या चीजें आती हैं, पेटेंट्स हो गया आपके, कॉपीराइट हो गया आपका, ट्रेडमार्क्स हो गया, ट्रेड सीक्रेट हो गए, ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस आपके हो गए, साथ ही साथ आपका क्या हो जाता है। अब ज्योग्राफिकल इंडिकेशन के अंदर क्या आता है किसी को पता है बच्चे?
कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस के अंदर क्या आता है, इंडस्ट्रियल डिजाइन हो गया आपका, अनडिस्क्लोज्ड इंफॉर्मेशन होगी, मेडिसिन्स होगी, जिसने जैसे कोरोना वैक्सीन जिस देश ने पहले बनाई है ना, तो वो बंदा अगर दूसरे देशों को उसका फॉर्मूला बताएगा ना, उसके बदले में आपको कुछ ना कुछ रॉयल्टी मांगेगा वो कि हमारी रिसर्च पे इतना पैसा लगा है, अगर आपने ये फॉर्मूला यूज करना है तो भाई इतने जेब ढीली कर दो, ठीक है ना। दूसरे देश से वो बंदा क्या करता है, रॉयल्टी वगैरह यहाँ पर लेता है, ठीक है ना। यहाँ पर ज्योग्राफिकल इंडिकेशन भी आपके हो सकते हैं, बहुत सारी चीजें आ सकती हैं, जैसे किसी ने बता दिया आपको कि यहाँ पर तेल का कुआं है, बहुत सारी चीजें आ सकती हैं ना इसके अंदर। उसके बाद यहाँ पर क्या होता है, counselling for the trade in service की बात करते हैं, फाइनेंशियल सर्विस आ सकती है, ट्रैवल आ सकता है, टूरिज्म आ सकता है, ट्रांसपोर्टेशन आ सकता है, कम्युनिकेशन आ सकता है, और साथ में एक क्या आ जाता है आपका गैट, ठीक है ना, GATS, ठीक है ना। ये अलग है और गैट आपका अलग है, ठीक है ना, ये वाला अलग है, वो गैट है, ये गैस्ट है, ठीक है ना, इस तरीके से आप बोल सकते हो इसको। उसके बाद यहां पर जो आपका क्या आता है आगे, TRIMS आता है। TRIMS के अंदर फॉरेन इन्वेस्टमेंट है, आउटफ्लो कितना है, डिविडेंड कैसे लेंगे आप दूसरे देशों से, उन अगर आप ट्रेड कर रहे हो, रॉयल्टी किस तरीके से आपका, ठीक है ना, brown field and green field, इनके ऊपर ना मैं आपको आज छोटी सी एक वीडियो बनाऊंगा, तो इनके ऊपर आपको पता लग जाएगा, ठीक है ना। जो मैंने बोला था ना आपको कि बहुत सारी चीजें नई नई आपको सीखने को, कोई भी पॉइंट आपको नहीं समझ आता ना, तो मैंने कल बताया था आपको जो कंसेप्ट बिल्ड आप एक वीडियो सीरीज मैंने चलाई थी, ठीक है ना, बेस कंसेप्ट बिल्डिंग सीरीज, उसके अंदर ये दोनों चीजें आपको कवर अप करवाऊंगा, ठीक है ना, ब्राउन फील्ड और ग्रीन फील्ड क्या होता है, बाकी आपको यहां भी बता दूंगा, बाकी उसमें वीडियो में बता दूंगा। साथ के साथ अदर जो कमेटीज आपकी बनी है नेगोशिएशन करने के लिए, कुछ ना कुछ एग्रीमेंट आपके होते हैं, उनके अंदर सब्सिडीज आपकी आती है, एंटी डंपिंग की बात करते हैं, ड्यूटी फ्री की बात करते हैं, कोटा फ्री की बात करते हैं, मार्केट असेस की बात करते हैं, इनको एक एक करके पढ़ेंगे। अभी पहले बात करते हैं मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस, ठीक है ना, यहां से लगते हैं और सारे पढ़ेंगे मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस, क्योंकि ये आपका पूरा अच्छा खासा बनता है एक चैप्टर, और यहां से आपके क्वेश्चन हर बार एक क्वेश्चन आता है, दो क्वेश्चन आपके आ ही जाते हैं। यहां पर मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस क्या होती है, इसके अंदर जो मेंबर होते हैं सारे के सारे क्या होते हैं, आपकी जो अन्य देश होते हैं, एक सौ चौंसठ देश हैं, उनसे एक एक मेंबर लिया जाता है यहाँ पर। साथ ही साथ क्या होता है, ये गवर्निंग बॉडी होती है आपकी। गवर्निंग बॉडी मतलब ये शासन करती है, मतलब हर चीज को अपने अंडर रखती है, सबसे ऊपर यही है ना, तो इसके अंडर ही सारे काम चलेंगे आपके। तो इनके अंदर क्या होती है, स्ट्रेटजी, डायरेक्शन वगैरह देखी जाती है, ऑर्गेनाइजेशन मेकिंग, फाइनल डिसीजन आपका किस तरीके से है, इसके अंदर ही लिया जाता है, ठीक है ना। इसके अंदर पूरे के पूरे है ना मान लो कि आपने जितने भी एग्रीमेंट करने हैं उसके अंदर जो जो चीज़ें आपकी आएंगी वो सारी की सारी बच्चे इसके अंदर ही आपकी देखी जाएंगी। उसके बाद बात करती है किस चीज़ की, द मिनिस्ट्रियल जो कॉन्फ्रेंस है meet the least once every two year, कि दो साल के बाद कम से कम एक बार आपकी मीटिंग होगी दो साल के अंदर। ये बात आप लोगों ने याद रखनी है, ठीक, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला, ठीक है ना, कि कब होती है आपकी, दो साल में कम से कम एक बार तो होगी होगी। साथ ही साथ यहां पर ना जो आपका वोटिंग राइट है वो किस तरीके का होता है, वोटिंग राइट आपका जनरली मतलब ऐसा मान के चल सकते हो कि आपकी जो प्रक्रिया है ना वो आपकी कठिन भी हो सकती है लेकिन ईजी भी हो सकती है। एक सौ चौंसठ मेंबर हैं तो मतलब आप समझ सकते हो। और दूसरी बात ना यहां पर एक ध्यान रखने की बात यह है, आपका डब्ल्यूटीओ के अंदर ना एक जो GATS था उसके अंदर ये था कि जिसका पैसा ज़्यादा था उसी की बात सुनी जाती है, चाहे वोट एक साइड दो लोगों ने किया, तीन लोगों ने किया और एक साइड पंद्रह लोग हैं, तो उनका ज़्यादा मतलब सुनवाई होती थी जिस बंदे के पास पैसा ज़्यादा था, ठीक है। आजकल तो डब्ल्यूटीओ में भी सुना ऐसा होता है कि अमेरिका साइड लेता है ये, ठीक है ना। लेकिन इसके अंदर क्या होता है कि आपका राइट है जो वो इक्वल रहता है, इक्वल डिसीजन लेने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, इक्वली आप आ, मतलब जो वोटिंग राइट है आपका इक्वल रहता है यहाँ पर। साथ ही साथ आगे बात करते हैं जनरल काउंसिल की। जनरल काउंसिल के अंदर क्या होता है, ये रिप्रेजेंट करता है, सीनियर रिप्रेजेंट करता है, आपके असेंबलर होते हैं, ऑल जो मेंबर नेशन है आपके उनके एक एक मेंबर होते हैं। इसके अंदर क्या क्या बातें होती हैं, इसके अंदर ना डे बाय डे की जो आपकी क्या की जाती हैं, जो एक्टिविटीज की जाती हैं ना, उनको इसके अंदर ऑपरेशन जो डे बाय डे के किए जाते हैं ना, उनके लिए जो प्रोग्राम अरेंजमेंट होता है वो ये बंदे करते हैं, ठीक है ना। इसके अंदर असिस्ट करती हैं दो बॉडी। दो बॉडी कौन सी होती हैं जर्नल की, एक तो मैंने आपको बताया था कि ट्रेड पॉलिसी रिव्यू बॉडीज है आपकी, दूसरी डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी है आपकी, ठीक है ना। इसके अंदर क्या होता है, सारी की सारी चीजें देखी जाती हैं कि किस तरीके से आपने इंप्लीमेंटेशन करना है, क्या क्या आपके ऑब्लिगेशन रहेंगे, उसके बाद आपकी अपीलेंट किस तरीके से आपकी चलने वाली है, और जो भी आपके मोस्ट जो इशू रहते हैं डिसीजन मेकिंग के अंदर या किसी भी डिस्प्यूट्स के कारण, मान लो डिस्प्यूट्स के कारण भी कई बार क्या हो जाता है कि यार इस बंदे ने ना इस यहां पर वोट किया है ना, मैं उल्टी साइड वोट करूंगा उसके विपरीत, तो उन सारी अपीलेंट को सेट करने के लिए एक आपका डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी आपकी बनाई जाती है यहां पर, ठीक है ना। बॉडी रिव्यू के अंदर क्या होता है, आपका इस तरीके का मैकेनिज्म चलता है, वो क्या करता है, आपके जितने भी मेंबर्स होते हैं वो पूरे का पूरा इंप्लीमेंट करने के लिए, ऑब्लिगेशन करने के लिए कि किस तरीके से कोई बंदा आ, मतलब किसी कार्रवाई को करेगा या अपने देश के अंदर किस तरीके से ट्रेड करवाएगा, वो सारी चीज़ों के लिए यहाँ एग्रीमेंट किए जाते हैं, ठीक है ना। इतना डीपली पढ़ने की जरूरत नहीं है इसको। उसके बाद बात करते हैं डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी क्या होती है आपकी। डिस्प्यूट्स के अंदर आपको पता है कुछ रूल रेगुलेशन होते हैं, कुछ स्टैंडर्ड होते हैं, ठीक है ना। उसके अंदर यहाँ पर क्या किया जाता है, ये आपका मेंबर होते हैं, जितने भी सारे मेंबर हैं वो इस बॉडी के अंडर है, ठीक है ना। मतलब ऐसा मान लो डब्ल्यूटीओ के जितने सारे मेंबर हैं ना एक सौ चौंसठ, उनको सभी को डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी की बात माननी पड़ती है, क्योंकि ये आपका डब्ल्यूटीओ के अंदर आता है। इफेक्टिव तरीके से जो इंप्लीमेंटेशन की है, मान लो उनके अंदर कोई कमी है या डिस्प्यूट्स हैं, उनको रीसॉल्व प्रोसेस के अकॉर्डिंग ये क्या करती है, सॉल्व करती है। साथ ही साथ कुछ अच्छे इंप्लीमेंटेशन के डिसीजन लिए जाते हैं, अगर उनके अंदर फिर से कोई डिस्प्यूट्स हो जाता है उनको भी रिसॉल्व करती है। और जो परमानेंट अपीलेंट बॉडी बन गई थी, ठीक है ना, देखो जो उन्नीस सौ मतलब पचानवे के अंदर आपका डब्ल्यूटीओ बना है, ठीक है, उससे पहले बॉडी मतलब गैट के अंदर बनाई होगी इन्होंने। उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर इन लोगों ने जो परमानेंट बॉडी बना दी थी, डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी को कब बनाया था, उन्नीस सौ पचानवे में बनाया था। जो डब्ल्यूटीओ के सारे के सारे मेंबर है ना, वो बाइंडिंग होती हैं all member under the dispute settlement body, ठीक है। यहां तक बच्चे, किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है तो पूछ सकता है। साथ ही साथ final decision of the appellant body can only be, देखो जो आपका एक फाइनल निपटारा कर दिया ना, मतलब ऐसा मान लो कि जो डिस्प्यूट्स सेटलमेंट बॉडी ने बोल दिया ना कि आपको 60% मिलेगा और इनको 40% मिलेगा, इनको 30% मिलेगा, जो भी इनके अंदर जो भी सिस्टम है ना, वो ऐसा मान के चलो कि ये जो डिस्प्यूट्स है ना, इन इन बॉडी के द्वारा जो भी फाइनल डिसीजन लिया जाता है ना, उनके अंदर फुल कंसेशन देखा जाता है। पूरी की पूरी जो आपके एक मेंबर हैं या जिन लोगों का डिस्प्यूट था उनको वो बात माननी पड़ेगी, इनका फाइनल डिसीजन, नहीं तो आप डब्ल्यूटीओ का जो मेंबर हैं, मतलब मेंबरशिप है, उसको खो दोगे, ठीक है ना, मेंबरशिप आपकी खत्म हो सकती है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं कि the council on the trade goods and, जो यहाँ पर बताई गई थी मैंने, ये तो पढ़ाने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है ना। ये वाली काउंसिल है, इसके अंदर क्या आएगा, गुड्स के अंदर एग्री एग्रीकल्चर वगैरह आएगा, वो सारी चीजें यहाँ पर बताई गई हैं, ठीक है ना। ये देखो कि इसके अंदर क्या होता है, जो भी आप ऑपरेशन वगैरह करते हो किसके लिए, ओनली फॉर द गुड्स के लिए, वो सारी इसके अंदर आते हैं। साथ के साथ डिटेल के अंदर जो आपके स्पेसिफिक चीजों के लिए एग्रीमेंट किए जाते हैं, जैसे टेक्सटाइल है आपका, साथ के साथ आपका क्या है, एग्रीकल्चर है, उन चीजों के लिए जो समझौते किए जाते हैं ना, वो इसके अंडर बनाए जाते हैं सारे के सारे। और साथ ही साथ क्या होता है, trade related aspect of the intellectual properties right है आपके, उनके अंदर भी यहां पर डीलिंग की जाती है कि कोई बंदा आपके किसी भी फार्मूले का गलत तरीके से यूज नहीं करेगा। डेवलपमेंट बॉडी की अगर मैं बात करूं तो ये भी उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर जो आपका फाइनलाइज किया गया था, डब्ल्यूटीओ को बनाने की जब बात की गई थी या उरुग्वे राउंड था, उसके अंडर इसको भी बनाया गया था। इसके अंदर क्या था कि आपका इन्वायरमेंट है उसका भी ध्यान रखना है, आपका जो डेवलपमेंट है उसका भी ध्यान रखना है, मतलब आपने ऐसी चीजों पे फोकस करना है जो आपके सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो इश्यूज है ना उनको भी साथ में लेकर के चले। मतलब ऐसा होना चाहिए यार, जो पूरी की पूरी दुनिया के अंदर अगर आप किसी देश के साथ आप क्या कर रहे हो, कोई व्यापार कर रहे हो, तो आपका ऐसा ना हो कि आपके पास, मान लो आपके पास क्या है, आ, कुछ लगा लो, हीरा लगा लो, ठीक है ना, आपके पास हीरों की खान है, ठीक है ना, हीरों की खान, आपकी इंडिया में हीरो की खान है, ठीक है, या गोल्ड की खान लगा लो, कुछ भी लगा लो, आप ऐसा नहीं कर सकते कि इन हीरो को बेच बेच के कंगाल हो जाओ, ठीक है। पैसा आपको मिल जाए एक बार तो उसके बाद धीरे धीरे आपका जो जीडीपी थी वो भी गिर जाए, सब कुछ गिर जाए, आप दूसरे, आपके पास पैसा आ गया, और जब पैसा आ जाता तो हम लोग खुद का काम नहीं करते, दूसरों से करवाते हैं। दूसरे देशों से आप लोगों ने क्या किया, ज़्यादा से ज़्यादा माल मंगवाया और बाद में जब आपके पास पैसे ख़त्म हो गए तो वही बात है कि ठन ठन गोपाल वाली बात है फिर तो। तो उसके बाद जो आप यहाँ पर बात बोलेगी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो, आप ऐसा नहीं करोगे, ठीक है ना, ऐसा आपको डब्ल्यूटीओ नहीं करने देगा। हाँ, जहां पर आपको जरूरत है या आपके पास कुछ ऐसा नेचुरल रिसोर्सेज है जो आप दूसरे देश को बेच सकते हो, लेकिन एक लिमिटेशन के अंदर सस्टेनेबल जो डेवलपमेंट इश्यूज हैं उनको ध्यान में रखकर, ऐसा ना हो कि आपकी कंट्री के लोग हैं उस नेचुरल रिसोर्सेज का यूज ना कर पाए और आप उसी चीज को दूसरे देशों में बेच रहे हो, ऐसा आपको नहीं करना है, ये बात यहां पर बोली गई है। साथ ही साथ ना कुछ एग्रीमेंट्स आते हैं, ठीक है ना, कुछ एम्बोडीज आपकी आती हैं, कुछ एग्रीमेंट्स आपके आते हैं उरुग्वे राउंड के अंदर ना, इतने सारे आपके एग्रीमेंट्स हैं वो आते हैं आपके, ठीक है ना। सबसे पहला एग्रीमेंट आपका कौन सा था, एग्रीमेंट ऑन एग्रीकल्चर AOA की बात करते हैं। उसके बाद बात करते हैं ट्रेड इन टेक्सटाइल क्लॉथ की बात करते हैं, मल्टी फाइबर एग्रीमेंट इसको बोला जाता है। इसके अंदर बहुत सारी चीजें और भी आपकी आ सकती है। Trade related to intellectual property right की बात करते हैं, सबकी फुल फॉर्म बच्चे लिख लेना। उसके बाद बात करते हैं, हिंदी के अंदर भी लिख लेना, TRIPS की बात करते हैं, TRIPS के अंदर आपका मैंने बता दिया। TRIMS की बात करते हैं, TRIMS के अंदर क्या होता है, ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट क्या होते हैं आपके, कुछ मेजर्स होते हैं इसके अंदर, मेजर करने के लिए वो सारी चीजें आती हैं। उसके बाद किसकी बात करते हैं, GATS की बात करते हैं, general agreement on trade and service की बात करते हैं। ये आपका किसके अंदर आता है, ट्रेड एंड सर्विस की बात करते हैं। इसके अंदर आपका गुड्स भी आ सकता है और सर्विस भी आपकी आ सकती है। डिस्प्यूट सेटलमेंट की बात करते हैं, एग्रीमेंट ऑन एंटी डंपिंग की बात करते हैं, और ट्रेड पॉलिसी रिव्यू मैकेनिज्म है, ये आपको मैंने बता ही दिया, बाकी इसको भी पढ़ा दूंगा मैं। तो कौन कौन सी चीजें आपकी दो रह चुकी थी, कौन कौन सी, ग्रीन फील्ड वाला रह गया था ना एक तो, ठीक है, उसको चलो लास्ट में करते हैं। ग्रीन फील्ड वगैरह क्या होता है मैं आपको बता देता हूं एक बार। देखो ब्राउन फील्ड होता है, एक होता है ग्रीन फील्ड। तो ब्राउन फील्ड क्या होता है आपका, ब्राउन फील्ड क्या होता है, यहां पर दो पॉइंट थे आपके, एक मिनट, यहां पर यहां पर दो पॉइंट थे, लिख लो इनको, लिख लो, ठीक है ना। ग्रीन फील्ड और ब्राउन फील्ड की अगर मैं बात करूं, ब्राउन फील्ड होता है कि नए प्लांट को नहीं बनाया आप लोगों ने, पुराने ही प्लांट के अंदर आप लोगों ने कोई इन्वेस्टमेंट की है, ठीक है ना, पुराने ही प्लांट के अंदर कोई इन्वेस्टमेंट की है उसको बोला जाता है। ओल्ड के ऊपर ही आप काम करते हो, जो प्लांट आपका ऑलरेडी बना हुआ है, जो चीज़ें पहले से एग्जिस्ट करती हैं, जो चीज़ें पहले से आपके पास मशीनरीज हैं, उनको ही अच्छे से काम करने योग्य बनाना या अपना प्लांट थोड़ा बड़ा कर देना, वो सारी चीज़ें आती है। ग्रीन फील्ड क्या होती है? न्यू प्लांट को इंप्लीमेंटेशन करना जिसकी साइट वगैरह नहीं थी, ठीक है ना, पहले किसकी साइट वगैरह नहीं होती जिन चीज़ों की। ग्रीन फील्ड मतलब होता है जीरो लेवल से, ठीक है ना, जीरो लेवल से जो काम करते हैं। दोनों चीजें आप लिख लेना। समझ आया आपको green field and brown field जो इन्वेस्टमेंट होती है इनका मतलब, ठीक है। यहां तक में भी आप सबको समझ आ गया होगा, आगे बहुत पढ़ा है अभी तो। अब देखो गैट की अगर मैं बात करूं तो general agreement on tariffs and trade की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं बच्चे? General agreement on tariffs and trade की यहां पर बात की जाती है। उसके बाद GATS की बात करते हैं, दोनों के अंदर डिफरेंस है, पहले देख लो, ठीक है ना। यहां पर बात करते हैं general agreement on trade in service. TRIPS की बात करते हैं तो trade related aspects of intellectual properties right की बात करते हैं। अब GATS की बात करते हैं, इनको समझ लेते हैं, ठीक है। यहां तक बच्चे, किसी भी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है तो बता दो, ठीक है। उसके बाद इसको स्टार्ट करते हैं, ठीक है। इसके अंदर कुछ नहीं है खास, बस 10 मिनट के अंदर कवर कर देंगे ये तो। कुछ प्रॉब्लम है यहां तक किसी को? जो भी स्टूडेंट बैठे हैं यहां तक कमेंट करके बताओ सारे के सारे बच्चे एक बार। एक मिनट का ब्रेक लेते हैं, उसके बाद फिर दोबारा स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहां तक? आई होप कि सबको क्लियर हो गया होगा, ठीक है, सबको क्लियर हो गया होगा। चलो ठीक है, आगे चलते हैं। यहां पर देखो general agreement on trade in service is the treasury of the World Trade Organization that entered into force. देखो जो आपकी उन्नीस सौ पचानवे के अंदर क्या आया था, आपका डब्ल्यूटीओ आया था, साथ ही साथ आपका बहुत सारी और भी चीजें लेकर आया था। GATS general agreement on trade in service की अगर मैं बात करूं तो यहां पर देखो सर्विस की बात करते हैं कि जो चीजें आपकी गैट के अंदर नहीं थी, गैट के अंदर ना सर्विस वाला कोई भी फंडा नहीं था, गैट के अंदर ना बिल्कुल सर्विस वाला कोई भी फंडा नहीं था, लेकिन इसके अंदर आपका सर्विस वाला पूरे का पूरा फंडा था। तो इसके अंदर देखते हैं क्या क्या चीजें आपकी हैं। तो यहां पर क्या था आपका मल्टीलेटरल ट्रेड ट्रेड जो सिस्टम था उसके अंदर सर्विस को क्या किया गया था, सर्विस सेक्टर को उसके कुछ आपकी रूल रेगुलेशन बनाए गए थे, ठीक है ना। सर्विस सेक्टर का क्या किया गया था, जो व्यापारिक प्रणाली थी आपकी उसको यहां पर क्रिएट किया गया था। All the member of WTO are the signature. देखो जो जो डब्ल्यूटीओ के एक सौ चौंसठ मेंबर है ना, उन लोगों के भी मान लो ये लगा लो कि वो भी यहाँ पर क्या है आपके सिग्नेचर उन लोगों के भी हैं, वो भी इन चीज के मेंबर हैं GATS के, वो भी किसके मेंबर हैं, A T S के वो भी मेंबर हैं। साथ ही साथ यहाँ बात करते हैं the basic W T O principle of most favourite nation, ठीक है ना। यहाँ पर कुछ आपके ना डब्ल्यूटीओ के क्या है, कुछ आपके प्रिंसिपल्स हैं, कुछ आपके प्रिंसिपल्स हैं वो आपको बता दूंगा। जैसे कि यार तीन चार प्रिंसिपल है, रेसोप्रोसिटी की बात करते हैं, ठीक है ना, रेसोप्रोसिटी की बात करते हैं। रोसिप्रोसिटी का मतलब ये होता है कि आप लोगों ने आ, मतलब जो बेसिक लॉ होते हैं, सोशल साइकोलॉजी के लॉ होते हैं, उनको भी फॉलो करना है। फिर आपने क्या करना होता है यहाँ पर, गुड मॉर्निंग राहुल कुमार कैसे हो। फिर आप लोगों ने ये करना होता है कि आप जो चीज़ आपकी फेवरेट चीज़ है ना, उसी के अंदर आप क्या कर सकते हो, व्यापार कर सकते हो, वो चीज़ें होती हैं। मतलब इक्वालिटी दी जाती है, हर बंदे को इक्वालिटी ट्रीटमेंट दिया जाता है। जितने भी नेशन है ना उनको इक्वालिटी ट्रीटमेंट दिया जाता है। ऐसा नहीं है कि जिसके फंड ज़्यादा है डब्ल्यूटीओ में वही मतलब अच्छे से काम करेगा या वो अपना क्या कर सकता है डिसीजन, सबको इक्वल डिसीजन मिलते हैं। Trade without any discrimination, discrimination का भी आपको पता लग गया। साथ ही साथ नेशनल ट्रीटमेंट आपका लोकल है चाहे वो फॉरेन है, उनको इक्वली ट्रीट किया जाएगा। ये आपके थोड़े क्या होते हैं, प्रिंसिपल होते हैं। साथ ही साथ आपका फ्री ट्रेड प्रिंसिपल आपका वो भी आपका रहता है कि हर बंदे को फ्री ट्रेड प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग क्या करना पड़ता है, मतलब हर तरीके से आपको जो ट्रेड करना है वो फ्रीली आप ट्रेड कर पाओगे, ठीक है ना, फ्री ट्रेड कर पाओगे। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर कि गैट के अंदर क्या क्या चीजें आपकी आती हैं, GATS के अंदर क्या क्या चीजें आपकी आती है। बैंक्स, इंश्योरेंस, ठीक है ना, इंश्योरेंस फर्म आ जाती हैं, टेली कम्युनिकेशंस कंपनीज आपकी आ जाती हैं, ठीक है ना, टूर ऑपरेटिंग आपका आ जाता है, होटल चैन आपका आ जाता है। साथ ही साथ मतलब इस तरीके की जो चीजें आपकी किसके अंदर आती हैं, सर्विसेज, सर्विसेज आपकी ट्रैवल हो सकता है, टूरिज्म, वो सारी वो आपकी GATS के अंदर आ जाती हैं, आपकी GATS के अंदर आपकी आ जाती हैं। कौन कौन सी चीजें, जो बैंकिंग है, सर्विस के अंदर जो जो सेक्टर आते हैं ना उनकी जो ट्रेडिंग होती है वो इसके अंदर आपकी आ जाती है GATS के अंदर। GATS के अंदर क्या क्या चीजें आ जाती हैं यहाँ पर दी हुई हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको सारी की सारी सेक्टर हैं जो willing to open foreign competition, आपका खुला आपके पास ना मतलब चॉइस होती है। गैट को डिफाइंड कीजिए सर, गैट को तो मैंने कर दिया, ठीक है ना भाई। गैट GATS, GATS का मतलब ये होता है कि general agreement on trade in service, कि जब आप कोई भी ट्रेड सर्विस कर रहे हो ना तो आप इंटरनेशनल लेवल पे डब्ल्यूटीओ के अंदर आप व्यापार कर सकते हो, किसका, सर्विस का। लेकिन इससे पहले जो जी ए डबल टी गैट था ना, इस गैट के अंदर आप ये मतलब GATS का यूज नहीं कर सकते थे, सर्विसेज यूज नहीं कर सकते थे, इसमें ओनली ओनली गुड्स की बात की जाती थी। इसके अंदर अब सर्विसेज की बात की जाती है। अब GATS के अंदर कौन कौन सी सर्विसेज आती हैं आपकी, देखो 12 तरीके की कैटेगरी हैं और इन 12 तरीके की कैटेगरीज को आगे सब डिवाइड किया गया 160 किसके अंदर, 160 सब ग्रुप्स के अंदर। कौन कौन सी हैं, जैसे बिजनेस है, business include the profession and service है, कंप्यूटर सिस्टम आपके आ जाते हैं, बिजनेस कंप्यूटर का सिस्टम है, उस तरीके से आप बिजनेस कर रहे हो, ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, वो इसके अंदर आ जाता है आपका, ठीक है। साथ ही साथ कम्युनिकेशन, टेली कम्युनिकेशन आपका आ जाएगा, कंस्ट्रक्शन एंड इंजीनियरिंग की बात करते हैं वो भी इसके अंदर आ जाएगा, डिस्ट्रीब्यूशन ट्रैवलिंग की बात करते हो, ठीक है ना। साथ ही साथ एक चीज और होती है आपकी डिस्ट्रीब्यूशन के साथ साथ आपका क्या होता है, ट्रांसपोर्टेशन, उसकी भी बात करते हो यहाँ पर। साथ ही साथ क्या होता है, एजुकेशन है, इन्वायरमेंटल है, फाइनेंस है, हेल्थ है, टूरिज्म है, ठीक है ना। इस तरीके से सारी की सारी ट्रांसपोर्टेशन यहाँ दिया हुआ है। तो इस तरीके से आपकी वो सारी की सारी चीजें यहाँ पर शामिल की जाती हैं। Other service not included elsewhere, ठीक है ना, इसके बिना, इनके बिना जो ऊपर चीजें लिखी है ना, इनके बिना कोई अदर चीजें डब्ल्यूटीओ के अंदर आपकी नहीं इंक्लूड की जाएगी। ये आपको याद रखनी है कि ये ये चीजें आपकी GATS के अंदर इंक्लूड की जाती। GATS की ना अब चार तरीके के मोड्स होते हैं। GATS के कितने तरीके के मोड हैं, चार तरीके के मोड हैं। कौन कौन से मोड्स हैं? मोड नंबर वन की अगर मैं बात करूं तो क्रॉस बाउंड्री सप्लाई, यहां पर क्या करती हैं आपकी जो सर्विसेज चलती हैं वो जैसे बैंकिंग और आर्किटेक्चरल सर्विस आपकी यहां पर आती हैं, उनका ट्रांसमिशन किया जाता है वाया किसके, टेली कम्युनिकेशन और मेल्स के, ठीक है ना। बैंकिंग सर्विस आप दूसरे ऑनलाइन सिस्टम से, टेली कम्युनिकेशन से, साथ ही साथ आर्किटेक्चर जो सर्विसेज होती हैं वो भी आप दूसरी मेंबर कंट्रियों को दे सकते हो। डब्ल्यूटीओ के अंदर जो एक मेंबर आते हैं वो आपस के अंदर मोड नंबर वन के अकॉर्डिंग बैंकिंग और आपकी आर्किटेक्चरल क्या कर सकती हैं, सर्विसेज को ट्रांसमिटेड कर सकती हैं टेली कम्युनिकेशन और मेल के थ्रू। मोड नंबर टू के अंदर आता है consumption abroad. Consumption abroad refer to the, देखो पहला का नाम था क्रॉस बाउंड्री सप्लाई की बात करते हैं, दूसरा कंजप्शन अबोर्ड की बात करते हैं। इसके अंदर क्या क्या चीजें आ जाती हैं आपकी, इसके अंदर आपका टूरिज्म सिस्टम आ जाता है, ठीक है ना, कि आप दूसरे देशों के अंदर घूमने जाते हो, ठीक है, किस तरीके से आप रहते हो। देखो टूरिस्ट हो सकता है आपका या पेशेंट हो सकता है, दूसरे देश में जाके आपने इलाज करवाना है या दूसरे देशों से आपने डॉक्टर की सर्विस लेनी है, ठीक है ना, या टूरिज्म घूमने जाना है आपने, तो आपकी जो मेंबर कंट्रीज है ना, तो वो वो आप उन उन देशों में जा सकते हो जो डब्ल्यूटीओ की मेंबर कंट्रीज है, उनमें आप जा सकते हो ईजिली, ठीक है ना। बस आपके पास अपना जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो कंप्लीट होने चाहिए। तो इस तरीके से आप टूरिज्म एक्टिविटीज आप कर सकते हो। मोड नंबर थ्री की अगर मैं बात करूं तो कमर्शियल प्रेजेंस की यहां पर बात करते हैं कि वाणिज्यिक उपस्थिति की यहां पर बात करते हैं। इसके अंदर क्या क्या चीजें आती हैं? कमर्शियल के अंदर तो आपको पता ही है कि ओनरशिप है, लीज है आपका, ठीक है ना, परमिट्स हैं किसी चीज के, या कुछ भी मान लो आपका कुछ डॉक्यूमेंट है इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए, तो कमर्शियल के अंदर जो सारी चीजें आती हैं आपने पढ़ी हैं आज तक की, वो सारी इसके अंदर आ जाएंगी, इंक्लूड हो जाएंगी। इसके अंदर इंश्योरेंस कंपनी है, ठीक है ना, डोमेस्टिक सब्सिडीज है of the foreign insurance company, hotel chains है, बहुत सारी चीजें आपकी कमर्शियल मोड्स प्रेजेंस के अंदर आपकी आ जाती हैं। Presence of the natural person की अगर मैं बात करूं, नेचुरल पर्सन आपका नंबर मोड फोर के अंदर आता है। यहां पर आप क्या कर सकते हो, यहां पर movement of the skill person such as the accountant हो गया, डॉक्टर्स हो गया, टीचर्स हो गया, इंजीनियर हो गया, ठीक है ना, कुछ भी हो गया, मेंबर कंट्री जो आपकी ट्रेसरीज है उनसे आप मंगवा सकते हो, इंटायरिंग कर सकते हो, मेंबर्स को वहां से हायर कर सकते हो, अपने देश में मंगवा सकते हो, उनकी सर्विस आप ले सकते हो, या दूसरे देश के अंदर मार्केटिंग करवा सकते हो। बहुत सारी चीजें इसके अंदर इंक्लूड की जाती हैं। एग्रीमेंट ऑफ एग्रीकल्चर AOA की बात करते हैं। इसका मतलब क्या होता है, उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर आपका क्या किया गया था, यहां पर उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर एक रिकॉग्नाइजेशन किया गया था जो GATS के अंदर था। देखो जो AOA है ना, ये सबसे पहला एग्रीमेंट था और ये ना GATS के अंदर किया गया था। किसके अंदर किया गया था? GATS के अंदर किया गया था, अगर पता हो आपको तो। नहीं, क्योंकि उन्नीस सौ पचानवे के अंदर आपका क्या हुआ था, डब्ल्यूटीओ आया था। बस ये है कि इसके अंदर सुधार कर दिया गया, ठीक है। इसके अंदर आ, मतलब नेगोशिएशंस करते हो such as the examine of the effective agriculture, जो आपका प्रोटेक्टिज्म आपका सिस्टम होता है उनको यहाँ पर देखा जाता है। फ्लक्चुएटिंग जो आती है कमोडिटी प्राइस के अंदर आती है, चाहे आपने दूसरे देशों से कोई भी फर्टिलाइजर मंगवाना है, कुछ भी ऐसी चीज़ें होती हैं ना, उन चीज़ों के लिए आपने इंपोर्ट करना है, एक्सपोर्ट करना है, उन चीज़ों के ऊपर एक तरीके का एग्रीमेंट आपका होता है। इंडियन फेस किया था इन लोगों ने उन्नीस सौ अट्ठावन को, इन हम हमारी इंडिया ने क्या किया था, इस चीज़ों का पालन किया था, AOA एग्रीमेंट को अडॉप्ट किया था। साथ ही साथ यहां पर बात करते हैं minimise the effect of subsidy on the competitiveness. Competitiveness के ऊपर आपकी जो सब्सिडीज है ना उनको यहां पर क्या किया गया था, मिनिमाइज किया गया था। Replacing crop price supporting by the direct supplementary payment, यहां पर वो चीज बताई गई है। AOA के अंदर ना कुछ नहीं, आपने फूड सप्लाई देखना है, ग्रेन्स देखना है, ठीक है ना, लेस डेवलपमेंट कंट्री है उनको सपोर्ट देनी है, या जिस कंट्री के अंदर ज़्यादा एग्रीकल्चर सिस्टम है वहां से प्रोडक्शन करवा के दूसरे देशों के अंदर जहां पर आपकी पॉवर्टी वगैरह उनके साथ क्या करना है आप लोगों ने, हेल्प करनी है उनकी। और सेल्फ सफिशिएंट जो आपका इंडस्ट्रियलाइजेशन है वो आप लोगों ने यहाँ पर करना है। लार्ज जो आपका सरप्लस जहां से आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलता है ऐसी चीज़ों के ऊपर आप लोगों ने सब्सिडी प्रोवाइड करके एक्सपोर्ट को बढ़ावा देना है। और साथ ही साथ जो नेशन कंट्रीज हैं उनके अंदर जो फार्मिंग होती है उनको डेवलप किया जाता है। इसके अंदर आपका मार्जिनल लैंड्स है, ठीक है ना, थस प्रोडक्शन एफिशिएंसी है, इनको बढ़ाया जाता है। मतलब आपको पूरी सपोर्ट की जाती है हर चीज के अंदर मल्टीलेटरल नेगोशिएशन करके। साथ ही साथ यहां पर देखो फॉर्मुलेशन किया गया था जब डब्ल्यूटीओ, ठीक है ना, GATS का एक सक्सेसर था डब्ल्यूटीओ, ठीक है, सक्सेसर था और मेनली ट्रेड करता था। सबसे पहले जो GATS है आपका देखो सबसे मुख्य रूप आपका डेवलपमेंट का होता है एग्रीकल्चर, ठीक है ना। कोई भी देश अगर ज़्यादा से ज़्यादा गरीब है लेकिन वो बढ़ना चाहता है आगे, तो सबसे पहला ऑप्शन उसके पास होता है एग्रीकल्चर का, ठीक है ना। एग्रीकल्चर एक ऐसी सपोर्ट आपको देता है, ऐसा असिस्टेंट अगर आप अच्छे से कर पाते हो तो एग्रीकल्चर सबसे अच्छी चीज होती है जो आपको डेवलप करने में हेल्प करती है। मेनली ट्रेड, देखो एग्रीकल्चर के अंदर भी तो कोई ना कोई चीजों की पैदावार करोगे, उसको बेचोगे तभी तो पैसा आएगा ना। तो एग्रीकल्चर सबसे मतलब एक बड़ा सिस्टम होता है जो जो आपकी डेवलपमेंट के अंदर आपकी हेल्प करता है। Mainly trade related agreement were signed by the member countries. ये एग्रीमेंट आपके साइंड किए हैं मेंबर कंट्री ने एक ने। First time agreement on the first time agreement कौन सा था आपका sir ji? Agreement on the agriculture. साथ ही साथ टू रिफॉर्म द, यहां पर आपने डिसमेंटल जो ट्रेड बैरियर्स है उनको कम किया है, उनको कमी करके आगे बढ़ाने की कोशिश की है। अब एग्रीकल्चर सेक्टर आपका क्यों जरूरी है, सबसे पहले इसको क्यों लिया है? Play a crucial role reduce the poverty. Poverty को रिड्यूस करने के अंदर डब्ल्यूटीओ के जब मैंने फंक्शन आपको पढ़ाए थे ना, उसमें एक फंक्शन आपका ये भी था कि पॉवर्टी वगैरह को आ, मतलब क्या करता है, कम करने के अंदर हेल्प करता है, रोजगार पैदा करता है। डब्ल्यूटीओ के अंदर बहुत सारे जो फंक्शन है या बहुत सारे जो ऑब्जेक्टिव है इसके आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ यहां पर क्या बात करते हैं, हाँ इकोनॉमिक्स भी पढ़ाऊंगा राहुल, अभी तो ये इंटरनेशनल बिजनेस खत्म होगा, उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे लीगल एस्पेक्ट, ठीक है ना, लीगल एस्पेक्ट स्टार्ट करेंगे और एक एमएम मार्केटिंग मैनेजमेंट, सारी यूनिट कवर करेंगे, टेंशन मत लो, ठीक है ना। साथ के साथ यहां बात करते हैं किसकी, in development country, development country की यहां पर बात की जाती है। एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट की बात करते हैं। कॉन्ट्रीब्यूशन अ लार्ज शेप ऑफ, मतलब ये जो सेक्टर होता है आपका एग्रीकल्चर, जीडीपी आपकी होती है ना, ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है आपके, उनके अंदर आपका लार्ज कॉन्ट्रीब्यूशन किसका होता है, एग्रीकल्चर का होता है। Primary source of the employment, बहुत सही बात है। कोई भी बंदा है जिसको जॉब वगैरह नहीं मिलती तो उसके पापा क्या बोलते हैं, चल बेटा जॉब्स की कमी है तो चल मेरे साथ चल, खेत के अंदर चल, ठीक है ना। चाहे वो छिपी बेरोजगारी होती है तो वो बात अलग है, लेकिन एक प्राइमरी सोर्स आपका एम्प्लॉयमेंट का एग्रीकल्चर आपका बन जाता है। उरुग्वे राउंड के अंदर ना आपका जो एग्रीकल्चर है, ठीक है ना, उरुग्वे राउंड के अंदर आपका जो एग्रीकल्चर है इसकी ना तीन तरीके के आपके पिलर दिए हैं। जो एग्रीमेंट आपका किया ना AOA का, AOA के कितने पिलर है, थ्री पिलर है। थ्री पिलर के अंदर किस तरीके के एग्रीमेंट आपके आते हैं, एक आता है मार्केट एसेस की बात करते हैं, एक होता है एक्सपोर्ट कंपटीशन की बात करते हैं, एक आपका कौन सा होता है डोमेस्टिक सपोर्ट। आगे डोमेस्टिक सपोर्ट है आपकी कितने तरीके की होती है सर जी, वो तीन तरीके की होती है, ठीक है ना। तीन तरीके के इसके अंदर बॉक्स आते हैं, आपको बताता हूं। सबसे पहले मार्केट एसेस की बात करता हूं। मार्केट असेस के अंदर अगर मैं बात करूं फर्स्ट पिलर के अंदर क्या होगा कि आपको अच्छे से अच्छे मार्केट मिलेगी, मतलब जो टैरिफ्स वगैरह वो कम कर दिए जाएंगे, जो बैरियर्स वगैरह लगे हैं अगर वो कम कर दिए जाएंगे तो मतलब आपको मार्केट के अंदर जाने के लिए हेल्प होगी, दूसरे देशों में अपना क्या कर सकते हो, जाकर के प्रोडक्ट बेच सकते हो। तो टे, जो टैरिफिकेशन आपका है उसको क्या कर दिया जाता है, कम कर दिया जाता है। सिंपल टैरिफ ओनली लगाए जाते हैं, जो बकवास से बैरियर होते हैं ना उनको हटा दिया जाता है। साथ ही साथ all barrier to be bounding, इसके अंदर जो इंक्रीज डिक्रीज किया जाता है वो आपका नहीं होता। यहाँ पर development country to reduce import tariffs by the 36% across to about over the six year period within the minimum। मतलब यहाँ पर इन्होंने ये बोला है कि आपकी डेवलपिंग कंट्री है ना उसके लिए जो इंपोर्ट टैरिफ्स हैं उनको रिड्यूस किया गया 36%। यही डाटा है अभी तक तो, ठीक है ना, ये याद कर लेना आप लोगों ने कि मार्केट असेस के अंदर अगर डेवलपिंग कंट्री दूसरे देशों के साथ कोई, देखो दूसरे देशों के साथ जो डेवलपिंग कंट्री है क्यों व्यापार करेगी वहां से नई नई मशीनों को इंपोर्ट करने के लिए, तो पहले छह सालों के लिए आप लोगों ने 36% आप लोगों ने क्या किया, इंपोर्ट टैरिफ्स हैं उनको रिड्यूस किया है। उसके बाद with the period minimum 15% tariff reduction for any one product, और 15% और आपका रिडक्शन मिलता है किसी अलग प्रोडक्शन के ऊपर या वन प्रोडक्शन के ऊपर आपको मिलता है। और उसके बाद क्या होता है, डेवलपिंग कंट्री के लिए आपका 24% रहता है और अलग प्रोडक्शन के लिए आपका 10% है। मतलब यहाँ जो अंडर डेवलपमेंट कंट्री है या जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके लिए आपका क्या रहता है 36%, जो डेवलपिंग कंट्री है उनके लिए आपका 24% है। इस तरीके से आपका है मार्केट वाला। सेकंड पिलर आपका क्या रहता है, वो आपका रहता है आपका एक्सपोर्ट जो कंपटीशन की अगर मैं बात करता हूं तो इसका मतलब यही होता है कि आप दूसरे देशों के साथ जाओगे तो आपको कितनी सब्सिडी मिलेगी, एक्सपोर्ट करोगे तो आपको दूसरों के बजाय आपको 36% है, 24% है, आपको किस तरीके से आपको क्या मिलने वाला है, मतलब छः साल तक आपको रिड्यूस मिलेगा, सब्सिडी मिलेगी, आपसे सरकार टैक्स नहीं चार्ज करेगी। वही चीज़ें हैं यहाँ पर, और कुछ फालतू याद करने की ज़रूरत नहीं है, वही दो चीज़ें बता रखी हैं आपको। ये डाटा आपका थोड़ा पुराना हो सकता है, बाकी आ, मैंने चेक किया था यही है नए वाले में भी, केवीएस मदान सर की बुक में भी यही डाटा आपका दिया हुआ है अभी तक, ठीक है। बाकी देख लेंगे एक बार चेक करके दोबारा, बाकी मेरे को नहीं लगता कि ये चेंज हुआ होगा। उसके बाद बात करते हैं थर्ड पिलर की। डोमेस्टिक पिलर है, इसके अंदर ना थ्री तरीके के आपके क्या होते हैं बॉक्स दिए जाते हैं। एक होता है एम्बर बॉक्स, उसके बाद ब्लू, एक होता है ग्रीन बॉक्स, ठीक है। मे बी ये चीजें आपको नहीं पढ़ाई हूं पहले, पर पहली बार आपका है तो इसके अंदर ट्वेंटी परसेंट है। ये चीजें आपने एज याद कर लेनी है, ज्यादा कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखो मार्केट एसेस की बात करते हैं। देखो थर्ड पिलर आपका डोमेस्टिक सपोर्ट है। डोमेस्टिक सपोर्ट के अंदर आपके तीन तरीके के बॉक्स आते हैं, तीन तरीके के सब्सिडी बॉक्स आते हैं। मार्केट एसेस की बात करते हैं, डोमेस्टिक सपोर्ट की बात करते हैं और एक्सपोर्ट कंपटीशन की बात करते हैं। इसके अंदर क्या होता है, मार्केट एसेस के अंदर होता है कि कुछ आपके टैरिफ्स के लिए कुछ रूल रेगुलेशन बनाए जाते हैं। वो क्यों बनाए जाते हैं, वो बनाए जाते हैं एंटी डंपिंग के लिए, ठीक है ना, एंटी डंपिंग के लिए बनाए जाते हैं कुछ रूल रेगुलेशन, वो आपका मार्केट असेस के अंदर आपके हमेशा रहते हैं कुछ रूल रेगुलेशन जो टैरिफ्स के होते हैं। साथ ही साथ आपकी बात करते हैं एक्सपोर्ट कंपटीशन के अंदर, इसके अंदर डिस्प्लाइन किया जाता है सब्सिडीज के लिए, कुछ मतलब आर्टिफिशियली जो कंपटीशन है उसको किस तरीके से बढ़ाया जाएगा, किस तरीके से मतलब सारी की सारी चीज़ों को मैनेज करने के लिए टाइम टेबल दिया जाता है। डोमेस्टिक सपोर्ट की बात करते हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर डोमेस्टिक सपोर्ट के अंदर क्या होता है, यहाँ पर applicable to the subsidy, subsidy आपको किस तरीके से मिलेगी, प्रोग्राम आपके ग्रांटेड कैसे होंगे, फे, ये फेवर करती है आपके किसकी, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन की। अब बात करते हैं डोमेस्टिक सपोर्ट्स के अंदर आपका क्या होता है, ये आपके कुछ बॉक्स आपके सब्सिडीज बॉक्स मिलते हैं आपको। सबसे पहले होता है ग्रीन, ग्रीन वाला क्या होता है आपका, सबसे पहले कौन सा होता है आपका ग्रीन वाला, जिसका मतलब क्या होता है परमिटेड, ठीक है ना, फुली परमिटेड होता है। ये क्या होता है आपका फुली परमिटेड, ठीक है ना, लिख लो आप, फुली परमिटेड होता है। एम्बर का मतलब ये होता है मींस स्लो, ठीक है ना, बी रिड्यूस करना। उसके बाद रेड का मतलब होता है फॉरबिडन, ठीक है ना, फॉरबिडन मतलब ये होता है कि आप क्या करोगे, कोई चीज यहां पर किसी भी तरीके की सब्सिडी नहीं दी जाती, ठीक है ना, जीरो लिख लो, नील लिख लो, no red box for A O A. A O A के लिए agriculture on sorry agreement on agriculture, इसके लिए आपका रेड बॉक्स नहीं है, बट uh, इसके अंदर कुछ ना कुछ चीजें होती हैं जो आपकी एक्सीड होती हैं या कमिटमेंट की जाती है। एम्बर बॉक्स के अंदर भी कुछ चीजें होती हैं, ब्लू बॉक्स के अंदर भी आपकी कुछ चीजें होती हैं। ब्लू बॉक्स के अंदर आपकी कुछ जो मतलब लिमिटेशन प्रोडक्शन करने के लिए होती है, आगे बढ़ते हैं करके। ग्रीन बॉक्स की अगर मैं बात करूं, तीन तरीके के आपके बॉक्स हैं जो आपके मतलब आने वाले हैं या आपको याद करने हैं। तीन तरीके के आपके बॉक्स हैं। तीन तरीके के बॉक्स के अंदर क्या होता है आपका, ये आपका फुली परमिटेड होता है। यहां पर जो सब्सिडी दी जाती है ना वो ड्रेस मतलब डिस्टोर्ट नहीं करती ट्रेड के अंदर, मतलब ट्रेड के अंदर किसी भी तरीके का उसका प्रभाव नहीं पड़ता और रिड्यूस करती है किसी भी तरीके के जो टैरिफ वगैरह होते हैं। मतलब ग्रीन का मतलब ये लगा लो कि ग्रीन झंडी है, यहाँ पर सब्सिडी भी मिलेगी आपको, साथ ही साथ किसी भी तरीके का आपके ट्रेड के ऊपर प्रभाव नहीं पड़ेगा, साथ ही साथ गवर्नमेंट आपको फंड भी देगी, आपके ऊपर किसी भी तरीके का नेगेटिव इफेक्ट इस बॉक्स का नहीं पड़ता। ये AOA के लिए होता है। AOA का मतलब है एग्रीमेंट ऑन एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर के लिए प्रमोशन करता है, मार्केट के अंदर रिसर्च करने के लिए हेल्प करता है, साथ ही साथ इंफ्रास्ट्रक्चर आपका बनाता है, डायरेक्ट पेमेंट करता है आपके प्रोड्यूसर को, साथ ही साथ इंक्रीज कर देता है किसको, सब्सिडीज को, जो आपको सब्सिडीज मिलती है किस चीज के ऊपर, साथ ही साथ किस चीज के ऊपर सब्सिडीज मिलती है जो आपने एग्रीकल्चर के अंदर नया प्रोजेक्ट लिया है उस चीज के अंदर। मिनिमल करता है, डिस्ट्रप्शन नो लिमिट होती है इसके अंदर। एम्बर बॉक्स की अगर मैं बात करूं, ये क्या होता है, ब्रॉड रेंज ऑफ सब्सिडी होता है। इसके अंदर मतलब लिमिट लगा दी जाती है, ठीक है ना। इसके अंदर क्या कर दिया जाता है, लिमिट लगा दी जाती है। लिमिट किस तरीके से, फाइव परसेंट एग्रीकल्चर प्रोडक्शन के लिए, दस परसेंट डेवलपिंग कंट्री के लिए। आगे डिटेल में पढ़ेंगे। ब्लू बॉक्स क्या होता है आपका, जिसके अंदर मिनिमल जो ट्रेड होती है आपकी वो की जाती है और जैसा प्रोडक्शन आप करोगे मतलब लिमिटेड सब्सिडीज दी जाती है और ज़्यादा प्रोडक्शन करने के लिए लोगों को बताया जाता है, ज़्यादा सब्सिडीज भी मिलती है आपको, लेकिन लिमिटेड आप क्या कर देते हो यहाँ पर प्रोडक्शन की लिमिटेशन बना देते हो। ऐसा ना हो कि आप फालतू का प्रोडक्शन बना के बैठे हो और बाद में आपका नुकसान हो जाए, वो चीज़ों के लिए कोटा फिक्स कर दिया जाता है। ऐसा समझ लो यहाँ पर क्या हो जाता है, कोटा फिक्स हो जाता है। आगे देखो ग्रीन बॉक्स की अगर मैं बात करूं, यहां पर क्या होता है आपका डिमांड करता है किस तरीके से, ये डिस्टोर्ट नहीं होता आपका, मतलब कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता, नेगेटिव प्रभाव नहीं होता किसके ऊपर, आपकी ट्रेड के ऊपर। At least the minimal distortion, यहां पर जो आपका मतलब बीच में जो रुकावटें आती हैं वो मिनिमम होती हैं, नोट के बराबर होती हैं। और डब्ल्यूटीओ यहाँ पर क्या करता है, रिड्यूस हो जाती है उनकी कमिटमेंट्स, मतलब किसी भी तरीके का कोई भी खतरा यहाँ पर नहीं होता। साथ ही साथ यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर आपका जो पर्टिकुलर प्रोडक्शन है उसके लिए आपका कोई टारगेट नहीं रखा जाता, मतलब जैसा आपने करना है एक बार पॉवर्टी खत्म करनी है उस तरीके से इसको बनाया जाता है, या फार्मिंग की सपोर्ट करने के लिए इसको बनाया जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर क्या होता है, mostly they are government fund, यहाँ पर गवर्नमेंट आपको फंड करती है और current production level of price को यहाँ कोई भी रिलेट नहीं करता, उसके लिए आपको डायरेक्ट इनकम मिलती है, फार्मर्स को रिलेट नहीं किया जाता किसी भी साथ, ठीक है ना। यहाँ पर वही बातें यहाँ पर बोली गई हैं कि यहाँ पर डिजीज कंट्रोल की जाती है, इंफ्रास्ट्रक्चर दिया जाता है रिसर्च के लिए, सिक्योरिटी फूड दी जाती है आपको, ठीक है ना, मतलब नई नई इन्वायरमेंटल सेटिंग की जाती है, पेमेंट आपको हर चीज़ की दी जाती है, मतलब जो भी चीज़ें नुकसान होता है उनके लिए सब्सिडी प्रोवाइड करवाई जाती है फार्मर्स को। मोस्टली ये डेवलप्ड कंट्री के अंदर आपका होता है, ठीक है ना, डेवलप्ड कंट्री के अंदर आपका ये आपको मिलता है ग्रीन बॉक्स, क्योंकि जो डेवलप्ड कंट्री है वही ग्रीन बॉक्स आपको दे सकती है, जिनके पास पैसा है वही सब्सिडी देगा ना आपको। उस तरीके से green box is a domestic support measure that does not cause, मतलब वही बात है कि मिनिमल डिस्टोर्शन होता है इसके अंदर, ठीक है ना, किसी भी तरीके का आपका नुकसान नहीं होता यहाँ पर, ये फायदेमंद वाली चीज है। उसके बाद यहाँ पर वही बातें हैं कि गवर्नमेंट आपको फंड देती है without any price and support of crops के, कि आपको सारी की सारी जो बॉडीज है किस तरीके से आपको प्राइस देगी। साथ ही साथ आपको एग्जाम्पल रिसर्च है, ट्रेनिंग है, मार्केटिंग प्रमोशन है, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, डोमेस्टिक फूड एड्स है, पब्लिक फूड है, सिक्योरिटी स्टॉक है, उन चीज़ों के लिए आपको एक प्रोडक्शन लेवल बना के देगी। मतलब हर चीज़ के अंदर आपकी असिस्टेंट के तरीके से आपकी हेल्प करेगी और आपका पूरे का पूरा जो स्ट्रक्चर है उसको एडजस्टमेंट करेगी और आपका environmental production programme, regional development programme आपके कंट्री के अंदर लेकर के आएगी। ब्लू बॉक्स क्या होता है, this is the amber box with condition. देखो ब्लू बॉक्स है वही आपका एम्बर बॉक्स होता है विद इन द कंडीशन. इसको क्या बोला जाता है, डी मिनिमम सपोर्ट, ठीक है, इसको क्या बोला जाता है, डी मिनिमम सपोर्ट। ये इंडिकेट करता है, एक लिमिट के अंदर दिया जाता है आपको, एक लिमिट के अंदर कोई ना कोई सिस्टम दिया जाता है और ये आपके प्रोडक्शन को थोड़ा डिस्टॉर्ट करता है। मतलब ऐसा मान लो कि कुछ कंडीशन होती हैं, यहां पर आपको सब्सिडी मिलेगी लेकिन कुछ कंडीशन के अंदर, जैसे पांच परसेंट मान के चलो आपको डेवलपमेंट कंट्रीज होती हैं जो, दस परसेंट मान के चलो जो डेवलपिंग कंट्रीज होती हैं, ठीक है, पांच परसेंट उसका है जो क्या है आपका डेवलप्ड कंट्री है, जो पहले से डेवलप है, दस परसेंट उसका जो डेवलप्ड कंट्री है, मतलब जीडीपी का मिलता है आपको, जीडीपी का जितनी आपकी जीडीपी है उसका पांच परसेंट सब्सिडी मिलेगा और जितनी आपकी जीडीपी है डेवलपिंग की उसको दस परसेंट मिलेगा। मतलब कुछ कंडीशन आपकी राइज कर दी जाती हैं अपने देश के अंदर, अपने मतलब जो किसान होते हैं उनका जो प्रोडक्शन है किस तरीके से बेचा जाएगा या रखा जाएगा, उस तरीके से कुछ कंडीशंस आपकी इसके ऊपर लगा दी जाती है। वो हर देश के लिए अलग अलग होती हैं। बस आपने ये याद रखना है कि जो ब्लू वाला होता है ना, इसके अंदर जो आपकी सब्सिडीज होती हैं लेकिन increase without limitation, without limitation के बिना आप उनको बढ़ा नहीं सकते हो, ना ही उनके अंदर जो प्रोडक्ट लिमिटेशन प्रोग्राम है वो भी आपके लिंक किए जाते हैं। Subsidy payment that are directly link to the, यहां पर देखा जाए एनिमल नंबर है आपके किस तरीके से उनके साथ जोड़ा जाता है आपका, या कुछ कोटा आपका फिक्स कर दिया जाता है, कुछ रिक्वायरमेंट होती हैं उनके अकॉर्डिंग आपका पार्ट है जो लैंड का वो फिक्स कर दिया जाता है यहां पर। उसके बाद बात करते हैं एम्बर बॉक्स की बात करते हैं। एम्बर बॉक्स आपका किस तरीके से काम करता है, वही ब्लू वाला है उसी के साथ का है ये भी। इसके अंदर क्या होता है, मार्केट प्राइस सपोर्ट आपको दी जाती है कि मार्केट के अंदर आपका प्राइसिंग सपोर्ट किस तरीके से होगा। ये थोड़ा सा ना स्लो सिस्टम होता है, क्या होता है ये स्लो सिस्टम होता है, ठीक है ना। Are supports in the one single figure, ठीक है ना। इसके अंदर क्या होता है, total aggregate measurement of the support T A M आपका सब्सिडी है, इसकी टर्म के अकॉर्डिंग आपको दी जाएंगी। Subsidy are subject WTO reduce the commitment, यहां पर आपकी सब्सिडीज हैं वो रिड्यूस हो जाती हैं। उसके बाद बात करते हैं इसके अंदर वही चीजें जो मैंने बताई हैं, पांच परसेंट एग्रीकल्चर के अंदर मिलने वाला है आपको, कौन सी के अंदर, डेवलप्ड कंट्री के अंदर, दस परसेंट आपको सॉरी डेवलप्ड कंट्री में पांच और दस परसेंट आपको डेवलपिंग कंट्री में मिलने वाला है। इसके अंदर और कुछ ज़्यादा आपको करने की जरूरत नहीं है, सेम वही चीजें दे रखी हैं। ग्रीन बॉक्स आपका कौन सा होता है, ग्रीन बॉक्स के अंदर आपको मिनिमली जो आपका डिस्टोर्शन होता है वो कम रहता है, ठीक है। यहाँ पर एक एम्बर बॉक्स के अंदर ना आर्टिकल 6.2 भी आपका दिया है जो डेवलपमेंट प्रोग्राम के तरीके से आपका काम करता है। ब्लू बॉक्स क्या होता है आपका, या ये आपने ना कोड याद कर लेने हैं। ब्लू बॉक्स क्या होता है आपका, लिमिटेश लिमिटेटिंग करता है किसको, प्रोडक्शन को, प्रोग्राम्स को, प्रोडक्शन लिमिटेटिंग प्रोग्राम्स होते हैं ब्लू बॉक्स के अंदर। और एम्बर मतलब इतना ज्यादा भी प्रोडक्शन नहीं बनाना ना इतना ज्यादा बेचना कि आपका जो नेचुरल रिसोर्स है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, वो कम होने लग जाए, उस चीज़ के लिए ब्लू बॉक्स होते हैं आपके। ग्रीन बॉक्स होता है कि नई चीज़ों को उजागर करना आपके देश के अंदर। एम्बर बॉक्स क्या होता है आपका, ये होता है डी मिनिमम्स होता है। डी मिनिमम्स का मतलब ये होता है कि सब्जेक्ट रिड्यूस करना, कुछ ऐसी चीजें रिड्यूस करना अपने देश के अंदर से जिनसे आपको हमेशा ही नुकसान हुआ है, ठीक है ना। ये समझ लो चारों चीजों का। अभी मैं आपको कंक्लूजन बता देता हूं। ग्रीन बॉक्स सब्सिडी आपको कब मिलती है? ग्रीन बॉक्स सब्सिडी आपको जब कोई नया प्लांट लगाते हो, इसका आपके इंटरनेशनल ट्रेड के ऊपर कोई भी फर्क नहीं पड़ता इस चीज़ का। आपको ऐसा समझ सकते हो आपको ग्रांट मिल गई हो, जैसे दूसरे देशों से आपको हेल्प मिल गई हो, इस तरीके से जो आपने वापस नहीं करनी। ब्लू बॉक्स कौन सा होता है? ब्लू बॉक्स के अंदर ना प्रोडक्ट को लिमिटेटिंग प्रोग्राम बनाए जाते हैं कि भाई इस कोटा फिक्स कर दिया जाता है, ठीक है ना, कोटेज को फिक्स कर दिया जाता है ताकि इस चीज़ से ऊपर आप ज़्यादा चीज़ें ना बना पाओ। अगर ज़्यादा चीज़ें बनाओगे तो आपका ऐसा मान सकते हो कि जो प्रोडक्शन है आपका ज़्यादा कर दोगे, जिससे आपका नुकसान भी हो सकता है, आपका कल को प्रोडक्शन ना बिका, या आपका कोटा फिक्स करना है। यही होता है कि कुछ एम के अकॉर्डिंग आप काम करते हो, कोटा फिक्स करके काम करते हो। एम्बर बॉक्स आपका क्या होता है, इसके अंदर सब्सिडीज मिलती है लेकिन मिनिमम टाइप की, मिनिमम, ठीक है ना। पांच परसेंट आपकी किसको मिलेगी, जो डेवलप कंट्री है पहले से, और दस परसेंट किसको मिलेगी सर जी, जो डेवलपिंग कंट्री है, ठीक है ना। जीडीपी का मिलता है आपको। कुछ कंडीशंस के अकॉर्डिंग अपने देश के किसानों को जो प्रोडक्शन करने के लिए जो सब्सिडीज मिलती हैं वो इसके अंदर आता है। और आर्टिकल 6.2 एक नई चीज आप लोगों ने सस्टेनेबल डेवलपमेंट और इन्वेस्टमेंट के ऊपर आया, जिसके अंदर इन्वेस्टमेंट होती है वो किस तरीके से करनी है जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रोग्राम के ऊपर काम करे। बस ये आपके सिस्टम थे। अब देखो TRIPS की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, TRIPS की। TRIPS आपका बस दो ही स्लाइडें हो रहेगी, मैं भी नहीं अभी स्लाइडें तो हैं पर थोड़ी सी रह गई हैं, अभी दो ही चीजें रह गई हैं। अब एग्रीमेंट ऑन, ये एक मिनट, यहां से स्टार्ट था, यहां से, ठीक है ना, बस दो ही चीजें रह गई हैं, फिर डब्ल्यूटीओ आपका पूरा हो जाएगा। TRIPS के अंदर क्या होता है, ये intellectual property right agreement amount of rule trade investment इसके अंदर होती है। The rule state how copyrights, patents, trademarks and geographical name are used to identical production. एक आप लोगों का ना एक काम है, सब बच्चे नोट कर लें जो भी इस क्लास को ऑफलाइन देखें ऑनलाइन। आप लोगों ने पता करना है कॉपीराइट कितने साल तक चलता है, पेटेंट कितने साल तक चलता है, ट्रेडमार्क कितने साल तक चलता है, ठीक है ना। इस तरीके से आप लोगों ने करना है। ज्योग्राफिकल जो आपके क्या होते हैं या इंडस्ट्रियल डिजाइन होते हैं कितने साल तक काम करते हैं, कितने साल तक आप अगर कॉपीराइट करवा लेते हो तो अगर कोई बंदा आपका चोरी करता है तो वो सामने वाला बंदा आपका हर्जाना भुगता है उस चीज के अंदर, उसको पेनल्टी लग जाती है। ये सारी चीजें आपकी आती हैं, सेवन कैटेगरीज के जो चीजें आपकी यहां पर इंक्लूड की जाती हैं। Related aspect of intellectual properties right के अंदर आपकी ना बहुत सारी ऐसी चीजें आती हैं जिनके लिए आप एग्रीमेंट करते हो दूसरे देशों के साथ कि भाई अगर आप लोगों ने ये चीज यूज करनी है ना तो इस यूज करने के बदले आपको रॉयल्टी पे करनी पड़ेगी, ठीक है ना, रॉयल्टी पे करनी पड़ेगी, ठीक है ना। कॉपीराइट इनको प्रोडक्शन दी जाती है। पहले क्या होता था कि आपने कोई चीज बनाई, आपने कॉपीराइट नहीं करवाया तो कोई बंदा उस चीज़ की सेम कॉपी करके उसको अच्छा बना के अपने नाम पे पब्लिश करवा के या कुछ भी करवा के अपने नाम पे बनवा लेता था। वो चीज़ें अभी ख़त्म हो चुकी हैं। तो ये फोर्स के में कब आया था TRIMS? 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे के अंदर बाइंडिंग हो गए थे डब्ल्यूटीओ के सारे मेंबर। इसके अंदर ना बहुत सारी चीजें आ जाती हैं। ट्रेडमार्क इंक्लूड करता है सर्विस मार्क्स को, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन जो अपीलेंट ऑफ the origin की बात करता है, जहां से जिस ऑर्गेनाइज सॉरी जिस क्षेत्र से आप लोगों ने वो चीजों को पैदा किया है और वहां जो ओरिजिन हुआ है उस चीज का, उन चीजों के लिए अपीलेंट होता है। साथ ही साथ क्या होता है, इंडस्ट्रियल डिजाइन, आपने इंडस्ट्री कैसे बनाई है, किस तरीके से। Patent include the production of the new variety of the plants की अगर बात करते हैं तो नए नए आपने एग्रीकल्चर के अंदर कुछ प्लांट बनाए हैं, पौधा बनाया है, ग्राफ्टिंग किया है, कुछ भी किया है, ठीक है ना, उन चीज़ों के लिए यहाँ पर क्या किया जाता है, कुछ आपको कॉपीराइट वगैरह मिल जाते हैं, कुछ प्रोडक्शन आपको मिल जाती है, नई वैरायटीज के आप लोगों ने कुछ बीज बना दिए, ठीक है ना, बीज, ठीक है ना। अब ऐसा नहीं है कि वो बीज सारी ही दुनिया बेच लेगी। मान लो आपने वो बीज खरीद के उसके बाद वहां से बीज तैयार करवा के और अपने नाम पे वही बीज बेचने लग गए हो, ऐसा नहीं कर सकते हो आप। वही तो आपका इंटेलेक्चुअली प्रॉपर्टीज राइट के अंदर आता है। लेआउट डिजाइन हो सकता है, इंटीग्रेटेड सर्किट हो सकता है किसी चीज का, कंप्यूटर का, कोई भी चीज का हो सकता है। अनडिस्क्लोज इंफॉर्मेशन जो अभी तक पब्लिक नहीं हुई, जो चीज पब्लिक नहीं हुई, अगर उसको आप पब्लिक करते हो तो आपको हर्जाना भुगतना पड़ेगा अगर उस बंदे ने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज राइट करवाए हैं। ये क्यों जरूरी था? क्योंकि भाई इंटरनेशनल लेवल पे इतने सारे देशों के साथ जब आप क्या करते हो, व्यापार करते हो, तो वहां पर आपको इन सारी चीजों का अगर आपका कोई बंदा चोरी कर ले आपका कोई फॉर्मूला, तो आपके हाथ में क्या रह जाएगा, सारी दुनिया बनाने लग जाएगी ऐसे तो चोरी करके। तो वही बात है ना, जैसे पेप्सी कोको कोला है, ठीक है ना, कोको कोला है, तो कोको कोले वालों के पास जो फॉर्मूला है वो कोको कोला वालों के पास है, ड्यू वालों के पास अपना है, ठीक है, स्प्राइट वालों के पास अपना, सभी के पास अपना अपना है। तो भाई अपने तरीके से वो काम करती हैं। इसके अंदर वही सारी चीज़ें बताई हैं, सात तरीके की जो चीज़ें आती हैं यहाँ पर पेटेंट इंक्लूड करता है, न्यू वैरायटी ऑफ प्लांट्स की बात करते हैं, ट्रेडमार्क की बात करते हैं, कॉपीराइट है, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें आपकी इंक्लूड होती हैं। उसके बाद देखो एग्रीमेंट कवर किए जाते हैं। कैसे कवर किए जाते हैं, कुछ जो मेन फंक्शन लगा लो या मेन चीजें जो आपकी किसकी हैं, TRIPS की हैं। तीन तरीके से आपकी चीजें आती हैं। कुछ स्टैंडर्ड फिक्स किए गए हैं, मिनिमम स्टैंडर्ड फिक्स किए गए हैं। जो ईच मेंबर होता है ना आपका डब्ल्यूटीओ का, कोई भी डब्ल्यूटीओ का मेंबर है और उसके कितने भी नेशंस उसके अंदर जुड़े हुए हैं, तो उन नेशंस के अंदर कोई भी स्टेट आपके मतलब जो आपका कॉपीराइट है उन चीज़ों की उल्लंघना नहीं कर सकता TRIMS के अंदर, ठीक है ना। ये स्टैंडर्ड रखता है भाई, आप दस परसेंट उसकी कॉपी कर लो, पूरी की पूरी कॉपी नहीं कर सकते। ऐसे तो एप्पल के नकली फोन बना देते हैं लोग, मतलब दस बारह परसेंट आप कॉपी कर सकते हो, वैसी शेप बना सकते हो, डिजाइन बना, वही मटेरियल से सब कुछ आप यूज करके वैसी चीजें नहीं बना सकते। ये स्टैंडर्ड आपका मिनिमम स्टैंडर्ड आपको बताता है ईच कंट्री के अंदर। इन्फोर्समेंट की अगर मैं बात करूं तो डब्ल्यूटीओ का मतलब ये होता है, डब्ल्यूटीओ के अंदर जो आपका TRIPS आता है ना, इसके अंदर TRIPS के अंदर इन्फोर्समेंट ये बात बोलती है कि भाई इंटेलेक्चुअल जो प्रॉपर्टीज राइट है ना, उनके लिए कुछ आपके domestic procedure, provisional measurement and remedies बनाई जाती हैं, और किसके लिए, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज राइट के लिए। और इनको आप लोगों ने होल्ड करके रखना होता है। जिस बंदे ने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज को डेवलप किया ना, वो बंदा इन चीजों को होल्ड करके रखता है और इसी तरीके से वो अपना वर्क करता है। कुछ जर्नल प्रिंसिपल एप्लीकेशन हो जाते हैं, मतलब जिस तरीके से जो जो बंदा डब्ल्यूटीओ का क्या है मेंबर है ना, उन लोगों को वो बातें माननी पड़ेंगी जिन जिन्होंने अपना ट्रेड के अंडर, मतलब TRIPS के अंदर अपना क्या करवाया, कॉपीराइट करवाया, कुछ भी करवाया। तो उसके बाद अगर मान लो फिर भी कोई बंदा उल्लंघना कर देता है तो आपका डिस्प्यूट सेटलमेंट आपका हो जाता है कि किसी बंदे ने आपका आईपी चुरा लिया, आईआरपी चुरा लिया, ठीक है, उसके ऊपर वर्क कर रहा है, यहाँ होता ही है ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं, यहाँ आप ऑब्लिगेट कर देते हो। तो TRIMS के रिलेटेड अकॉर्डिंग आप क्या कर देते हो, जितना मान लो आप दो लोग थे इसके अंदर, एक देश ये था ए था, एक कंट्री कौन सी थी बी थी। अब इन दोनों लोगों ने मिलकर के एक सी चीज बना दी। अब इनका हो गया डिस्प्यूट्स। ए वाला जो देश था वो था बहुत पावरफुल, बी वाला इतना पावरफुल नहीं था, लेकिन इस, इन इन लोगों के पास दिमाग बहुत था। इन्होंने डब्ल्यूटीओ के ऊपर डिमांड की, सब कुछ फाइल वगैरह लगाई। उसके बाद क्या हो गया, मतलब आईपी जो आपका था इनके बीच का जो शेयर बनता है उनको पार्टीशन कर देते हो, विभाजित कर दिया जाता है कि ए का जितना बनता है ए को दे दो, बी का जितना बनता है बी को दे दो, ठीक है। अब इनका अलग अलग है। जैसे हमारी इंडिया के अंदर अगर मैं बात करूं, पहले क्या हुआ करता था, हीरो होंडा, ठीक है ना, होंडा, इस तरीके से आपका क्या होता था, होंडा आपका हीरो होंडा मतलब आपका बाइक आता था। आजकल हीरो अलग हो गया है, होंडे वाले अलग हो गए हैं, पता है ना आपको, ठीक है ना। हीरो वाले अलग हैं, जितना शेयर हीरो का बनता है उन्होंने अपना हीरो के नाम से चला दिया, होंडे वालों ने अपने नाम से चला दिया। तो इस तरीके से पूरे का पूरा जो सिस्टम है आपका चलता है इसके अंदर। उसके बाद देखो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज के अंदर इंडस्ट्रियल के डिजाइन आ जाते हैं, कुछ लो रेगुलेशन आ सकते हैं, कुछ सीक्रेट आ सकता है, लाइसेंसिंग आ सकती है, इन्फ्रिंजमेंट आपकी आ सकती है, प्रोडक्शन आपकी आ सकती है, trade, brand, patents, inventions, copyright, ये सारी आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज होती हैं। उसके बाद देखो यहां पर ना कुछ रूल रेगुलेशन से बताए गए हैं, इनको याद करना इतना जरूरी नहीं है, ठीक है ना। इनके अंदर वही बताया कि कितना टाइम है, कितने साल तक चलने वाला है, मतलब वो थोड़ा सा बताया गया कि पेरिस के अंदर कन्वेंशन के बारे में बताया कि जो आपका TRIMS एग्रीमेंट थे उनकी कन्वेंशन पेरिस कन्वेंशन के अंदर हुआ था। सबसे पहले इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टीज राइट के बारे में बातचीत की गई थी। साथ ही साथ यहाँ पर आगे बात करते हैं कॉपीराइट की, तो बैरन कन्वेंशन के अंदर, ठीक है ना, इस तरीके से, मतलब ये इतना खास नहीं है, ये मैंने वैसे डाल दिया था, इंपॉर्टेंट पॉइंट थे कुछ तो मैंने डाल दिए थे। साथ ही साथ ना TRIMS की बात करते हैं। TRIMS के अंदर, सॉरी हाँ यहाँ से स्टार्ट है, वो छोड़ के ना, ये तो उसी के वाला है ना, पहले वाला TRIPS वाला है, इसको छोड़ के यहाँ से TRIMS के अंदर TRIMS रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजरमेंट, इसके अंदर क्या होता है कि आप लोग जो भी निवेश करते हो, ठीक है, जो इन्वेस्टमेंट करते हो फॉरेन के अंदर, उसके ऊपर जो आपके क्या लगे होते हैं, रिस्ट्रिक्शन लगी होती है ना, उन रिस्ट्रिक्शन को रिमूव करना है। Each member country has provide foreign investor are the facility they provide to the domestic investor. मतलब आपकी कंट्रीज के लोगों को फॉरेन इन्वेस्टमेंट कर सकते हो घरेलू के अंदर, जो घरेलू हमारे डोमेस्टिक पॉपुलेशन है, जो हमारे लोग हैं वो घरेलू सॉरी विदेशों के अंदर कर सकते हैं। जो घरेलू लोग हैं हमारे इधर के, जो डोमेस्टिक जो इन्वेस्टर है वो फॉरेन के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं, उस चीज़ के लिए फैसिलिटी दी जाती है। इसके अंदर क्या होता है, एनकरेज किया जाता है, जो बैरियर्स होते हैं उसको हटा दिया जाता है। मेन फंक्शन इसका क्या होता है, इंडस्ट्रियलाइजेशन को डेवलपमेंट करना है, एक्सीलेटर करना, ठीक है ना, पीस ऑफ ग्रोथ मतलब शांति तरीके से विकास करना, बैलेंस ऑफ पेमेंट है उसको सही करना, उसकी प्रॉब्लम्स को सही करना। कंप्लीटली फ्रीडम आपको दी जाती है किसी भी देश के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए। इसके अंदर कुछ चीजें आपकी आती हैं, कौन कौन सी, to provide facilitate and treatment to foreign investor पर विद द डोमेस्टिक. आप इक्वल ट्रीटमेंट करने वाले हो, फैसिलिटी प्रोवाइड करोगे दूसरे लोगों को। साथ ही साथ क्या होता है, removal of restriction on remittancy of the dividend. अगर आपने दूसरे देश के साथ कोई आपने इन्वेस्ट किया तो आपका किस तरीके से डिविडेंट आएगा, इंटरेस्ट आएगा या रॉयल्टी आएगी, वो मल्टीनेशनल कंपनीज के अंदर अगर आप करते हो तो इस तरीके से आपका आएगा। साथ ही साथ अलाउ करता है आपको 100% आप इक्विटी शेयर के अंदर क्या कर सकते हो, इन्वेस्टमेंट कर सकते हो दूसरे देश के अंदर 100% की 100%। To allow foreign company to invest any sector और एनी लोकेशन, और आपको कहीं पर भी कभी भी आप इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको स्वतंत्रता दी जाती है, अनुमति दी जाती है TRIMS के अकॉर्डिंग। तो आई होप कि आप लोगों को ये समझ आ गया होगा। साथ ही साथ the agreement give and the मतलब एश्योरेंस दिया जाता है यहाँ पर ऑल एंटिटीज को कि भाई आपके साथ ना विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन आप भाई हमारी इंडिया के अंदर आओ, हमारी इंडिया के अंदर आकर इकोनॉमिकल एक्टिविटीज के अंदर इन्वेस्टमेंट करो, हमें थोड़ा मौका दो हमारी इंडिया को सुधारने का। तो भाई आप दूसरे देश के लोगों के साथ कोई भेदभाव नहीं करोगे। इस चीज का आश्वासन कौन दिलवाता है, TRIMS दिलवाता है डब्ल्यूटीओ के अंदर, ठीक है। I hope आपको समझ आ गया होगा ये। उसके बाद बात करते हैं लास्ट आपका एक पॉइंट है, लास्ट एग्रीमेंट है आपका डब्ल्यूटीओ का आज की क्लास में।
ठीक है। इसके बाद मे भी है नहीं है कोई भी एग्रीमेंट, एक आध होगा तो मैं आपको कवर करवा दूंगा, मे बी ये, ये लास्ट है, ठीक है। इसके बाद तो आपके नाफ्टा साफ्टा वगैरह वही करवाऊंगा मैं। एंटी डंपिंग एग्रीमेंट क्या होता है? देखो यार, जब आप लोगों ने इन्वेस्टमेंट कर दी, अब इन्वेस्टमेंट की बात की थी ना TRIMS की, इसके बाद एंटी डंपिंग की बात करते हैं। मान लो एमएनसी कंपनी थी, यहां समझते हैं, ठीक है ना, यहां समझते हैं, एमएनसी कंपनी थी, इन कंपनी ने इंडिया के अंदर क्या किया, आकर के व्यापार स्टार्ट कर दिया। जो काम पहले से एमएनसी कर रही थी ना, वही काम जो इंडिया के लोग पहले काम कर रहे थे, इंडिया के अंदर भी तो कुछ इंडस्ट्रीज लगी होती हैं, कुछ आपके क्या होते हैं प्रोडक्ट प्रोडक्शन करने वाले लोग होते हैं ना इंडिया के अंदर भी, तो यहां पर जो काम किया जा रहा है वही काम एमएनसी भी करने लग गया आकर। अब एमएनसी के पास क्या था, नई टेक्नोलॉजी थी, इन्होंने कम पैसों में जो चीज इंडिया तीस रुपयों में बना रहा है, ये एमएनसी कंपनी उसी चीज को दस रुपयों में इंडिया के अंदर आकर बना रही है। अब लोग इनकी चीज को ज्यादा खरीदेंगे, दस रुपयों में है, सेम चीज है और अच्छी क्वालिटी की है, और इनकी भी तीस की है लेकिन महंगी है, तो एमएनसी वालों से खरीदेंगे। लेकिन ये चीज इनको एक्चुअल में जो दस रुपयों की बेच रहे हैं इंडिया के अंदर, ये चीज इनको ट्वेंटी फाइव की बनती है, लेकिन इन्होंने सोचा कि हमें मोनोपोली करनी है इंडिया के अंदर हमारी कंपनी की, तो हम इस चीज को दस रुपयों में बेच देते हैं। तो जब इनके सारे, जैसे जियो ने क्या किया था स्टार्टिंग के अंदर आके इंडिया के अंदर, बहुत ही अच्छा एग्जांपल है, जियो ने हमारी इंडिया के अंदर आकर के जब स्टैब्लिश किया, उन्होंने फ्री दे दिया इंटरनेट। क्या कर दिया, फ्री इंटरनेट दे दिया। सब लोगों ने बी एस एन एल, ठीक है, या फिर एयरटेल है, चाहे आइडिया है, चाहे वी आई, सबकी सिमों को पोर्ट करवा लिया किसके अंदर, जियो के अंदर, क्योंकि जियो डेली के अंदर आपको अनलिमिटेड डाटा फ्री में दे रहा था। जब लोगों को लत लग गई और बहुत सारे यूजर जो आपके जियो के अंदर कन्वर्ट हो गए इनको छोड़ छोड़ कर, और आपको पता तीन महीने क्या होता है आपका, तीन महीने आप पोर्ट करवाने के बाद वापस नहीं जा सकते हो दूसरे किसी भी कंपनी के अंदर। तो जियो ने क्या किया, एक महीने जब उनको लगा कि अब यूजर उनके पीक पे हैं, ठीक है ना, अब क्या है, यूजर बिल्कुल पीक के ऊपर हैं, तो बहुत ज्यादा लोग आ चुके हैं छोड़ करके दूसरी कंपनीज को, तो इन्होंने अपना प्राइस रखना स्टार्ट कर दिया। और फिर तीन महीने ये लोग अपना नंबर वापस पोर्ट नहीं करवा सकते थे, और इन्होंने क्या किया, पूरे एकाधिकार करके, और अभी इनका प्लान देख लो, सात आठ सौ रुपयों का कर रखा है इन्होंने, यही वजह से। तो एंटी डंपिंग का मतलब ये होता है कि एमएनसी कंपनी आकर के हमारे देश के अंदर दूसरी कंपनी जो कंपनी पहले से जिस प्राइस पे चीज़ें बेच रही है उनसे कम प्राइस पे नहीं चीज़ें बेच सकती, या इनको गिराने के लिए, हमारी इंडिया की कंपनी को गिराने के लिए ये प्राइस को फ्री में नहीं दे सकती, बांट नहीं सकती। अगर ऐसा किया जाएगा तो एंटी डंपिंग एग्रीमेंट किया जाता है कि आपकी एमएनसी कंपनी आए जी भर के आए हमारी इंडिया के अंदर, लेकिन आप इस तरीके से प्रोडक्शन करके नहीं बेचोगे इंडिया के अंदर कि हमारी जो इंडिया की एमएनसी कंपनी है उसको क्या हो, वो मतलब कंगाल हो जाए या कुछ भी मान लो, क्योंकि ये तीस का प्रोडक्ट बना रही है तो आपको भी इतना ही प्रोडक्ट बेचना पड़ेगा इतने का। एंटी डंपिंग इस तरीके से हमारी गवर्नमेंट के द्वारा क्या किए जाते हैं, यहाँ पर कुछ एग्रीमेंट किए जाते हैं। तो आई होप कि आपको पता लग गया होगा पूरे का पूरा सिस्टम कि किस तरीके से आप एंटी डंपिंग करते हो या कोई भी चीज़ें आपकी हैं। तो आई होप कि कोई भी पॉइंट आपका छूटा नहीं होगा, ना ही आपको कोई पॉइंट के अंदर प्रॉब्लम होगी। अगर होगी प्रॉब्लम तो डियर फ्रेंड्स आप ऐसा करो, इसी क्लास के नीचे कमेंट करके मुझे बता देना, ठीक है। और शाम को सात बजे आपकी क्लास होगी और उसके बाद नाइन पी एम वाली होगी तो बता दूंगा, ठीक है। बाकी दो क्लासेस धीरे धीरे शेड्यूल है अपना बन जाएगा। तो thank you all friends, take care, bye bye. I hope कि आपको पूरी की पूरी क्लास है जो समझ आई होगी। अगर कोई भी दिक्कत है तो अभी के अभी बता दें, मैं आपका जहाँ पहले की क्लासेस में कोई आपका पॉइंट रह गया तो वो भी बता सकते हो, ठीक है। आई होप कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thank you all friends, take care, bye bye. ठीक है, अभी क्लास तो नहीं स्टक हुई थी ना आज? चलो ठीक है, कुछ पूछना है तो बता दो एक बार कमेंट करके। हाँ, इकोनॉमिक्स की क्लास भी पढ़ाऊंगा मैं जल्दी ही राहुल। तो ठीक है, टेक केयर गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर।